Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और history की अपनी सीरीज में आज हम एक और टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे economic imperialism of the United States. So आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा कि अगर उन्होंने अभी तक मेरे प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं, so make sure they watch all those previous sessions. The link for the previous session आपको मिल जाएगा इस वीडियो के नीचे जो पिन कमेंट है उसमें। उसके अलावा अगर आपने अभी तक study iq के एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया है, so make sure you install the StudyIQ's application. Study iq के एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का लिंक भी आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें सीएसई से रिलेटेड एक थरो कोर्स अवेलेबल है, जिसमें थाउजेंड से प्लस वीडियोस हैं और बहुत सारा वहाँ पर आपको कंटेंट, इनफैक्ट पूरा का पूरा यूएससी से, सी, सीएससी से रिलेटेड जो है वो कंटेंट आपको मिल जाएगा उस एप्लीकेशन पर, पर so make sure you install that application. So आइए शुरू करते हैं आज के हमारे सेशन को। सो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले हमें शुरू करना है एक इंट्रोडक्शन के साथ, राइट। सो इकोनॉमिक imperialism का इंट्रोडक्शन शुरू करता हूं मैं। इकोनॉमिक imperialism या इकोनॉमिक कॉलोनियलिज्म और imperialism में डिफरेंस मैंने आपको एस्टेब्लिश करा है, right. That colonialism is a type of imperialism in which the colony serves the interest of mother country. ठीक है, ये चीज हम ऑलरेडी एस्टेब्लिश कर चुके हैं। लेकिन एक imperialism कई तर-, imperialism कई तरीके का हो सकता है, राइट, जिसमें से एक टाइप है कॉलोनिज्म। उसके अलावा आप किसी रीजेंट के थ्रू, आप किसी एजेंट के थ्रू भी जो है वो अपना इंपीरियलिस्टिक इंटरेस्ट फुलफिल कर सकते हैं। सो यूएस बनने के बाद, यानी कि द थर्टीन कॉलोनीज के जाने के बाद, और फिर उसके बाद नॉर्थ america में काफ़ी बड़ी, बड़ा हिस्सा नॉर्थ america का जो है वो यूएस की टेरिटरी में जोड़ने के बाद, यानी कि सभी स्टेट्स को यूनाइट करने के बाद United states एस्टेब्लिश हुआ और बीच में सिविल वॉर भी हुई और सदर्नर्स को हराकर भी सदर्न स्टेट्स को भी जोड़ लिया, कन्फेडरेट्स को जोड़कर भी United states बना। यानी कि आप ये मान सकते हैं कि मिड नाइनटीन सेंचुरी के बाद जो है वो यूनाइटेड स्टेट एस्टेब्लिश हो गया। और अब United states को क्या करना था, अब United states में United states जो बना है वो कॉलोनियलिज्म के पूरे नोशन के अगेंस्ट बना है, क्योंकि उन्होंने कॉलोनिस्ट को भगाया है, राइट, और खुद को जो है वो डेमोक्रेटिक सरकार में जो है एस्टेब्लिश किया उन्होंने। सो दैट मीन्स अगर अब वो कॉलोनाइजेशन करेंगे तो डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा उनके फाउंडिंग जो आइडियल्स है उनसे। सो यहाँ पर यूएस से, यूएस ने डायरेक्ट कॉलोनाइजेशन ना करके इकोनॉमिक imperialism का रास्ता अपनाया। तो आज हम यही समझेंगे कि किस तरह, मैंने आपको बताया था ना, the first phase of decolonisation after the defeat of Napoleon and after the Congress of Vienna, After the American Revolution followed by French Revolution. So जो लैटिन अमेरिका है, यहाँ पर हमें लगातार यानी कि नाइनटीन्थ सेंचुरी के शुरुआती डेकेड्स में ही हमें लैटिन अमेरिका की जो कंट्रीज हैं, अर्जेंटीना, ठीक है, बोली, बोलीविया, उसके अलावा पेरू, ब्राज़ील वगैरह जितनी भी ये साउथ अमेरिकन या लैटिन अमेरिकन कंट्रीज हैं, ये एक एक करके कॉलोनिस्ट से आज़ाद हुई। अब कॉलोनिस्ट से आज़ाद होने के बाद कि सरकार किस तरह की बनेगी, ये एक बहुत बड़ा सवाल रहता है। So first phase of decolonisation मैंने आपको बताया था after the after the defeat of Napoleon या नेपोलियनिक वॉर्स के बाद जो लैटिन अमेरिका है, इसमें फर्स्ट फेज ऑफ डीकोलोनाइजेशन आया और कॉलोनिस्ट सरकारें वहां से हटी। उनके जगह कौन आया, आज हमें यह देखना है। वो कॉलोनिस्ट जो गए हैं साउथ अमेरिका से या लैटिन अमेरिका से, उनकी जगह शक्ति में अब कौन आया, आज हमें वो देखना है। और जो भी शक्ति धर, मतलब जिसने भी गवर्नमेंट एस्टेब्लिश करी, उसके ऊपर कंट्रोल यूएस का किस तरह है, उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट पर कंट्रोल यूएस का किस तरह है, आज हमें ये सारा पॉइंट समझना है। सो आई होप आपको बेसिक जो है वो आज के हमारे पूरे सेशन की ग्रिप जो है वो समझ आई होगी कि हम समझेंगे कि किस तरह डिकोलोनाइज हुआ नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, और फिर नॉर्थ अमेरिका और पूरे साउथ अमेरिका के जो भी इकोनॉमिक इंटरेस्ट है उसके ऊपर कॉलोनाइजेशन किस तरह किया यूएस ने, राइट। इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन और द न्यू इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन आज हम समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। वही इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन जो आज हम नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका के लिए या स्पेशली साउथ अमेरिका के लिए जो आज हम देखेंगे, वही इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन हम धीरे धीरे इंडिया का होते हुए पाएंगे, साउथ ईस्ट एशिया का होते हुए पाएंगे, ठीक है, जो अरेबियन कंट्रीज हैं इनका होते हुए पाएंगे, उसके अलावा अफ्रीकन कंट्रीज का इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन होते हुए देखेंगे। आफ्टर द डीकोलोनाइजेशन, ठीक है, जो एक्चुअल कॉलोनीज होती हैं वो डीकोलोनाइज हुई। मैंने बताया था ना तीन फेज में हुई थी, सबसे पहले आफ्टर नेपोलियनिक वॉर्स, उसके बाद आफ्टर वर्ल्ड वॉर वन और फिर आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू, तीन फेज में डीकोलोनाइजेशन हुआ है, ठीक है। लेकिन हर बार डीकोलोनाइजेशन के बाद इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन फिर से हुआ है। सो आज हम पहले फेज के डीकोलोनाइजेशन के बाद यूएस ने जो साउथ अमेरिका को इकोनॉमिकली कॉलोनाइज किया है, आज इस पूरे प्रोसीजर को हम समझेंगे। या आप इस तरह बोल सकते हैं कि लैटिन अमेरिका में क्या इकोनॉमिक इंटरेस्ट है यूएस के, they put it this way, right. So आइए इस इंट्रोडक्शन में सबसे पहले ब्रीफ कर लेते हैं कि आज हमें पूरा पढ़ना क्या है। Now, American imperialism is characterized by policies which were aimed at extending the political, economic and cultural control of the United States over areas beyond its boundaries. American imperialism का मतलब क्या है?
american imperialism का मतलब है कि यूएस, खासकर usa का कल्चरल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल कंट्रोल usa की बाउंड्रीज से बाहर कहां कहां पर एस्टेब्लिश होगा, दैट इज american imperialism. ठीक है, इट इंक्लूड्स, अब देखिए इसमें कैसी पॉलिसीज हैं। अब देखिए पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और कल्चरल कंट्रोल लाने के लिए कुछ पॉलिसीज इस्तेमाल की गई होंगी, आज हमें उन पॉलिसीज को ही समझना है। ठीक है, उन पॉलिसीज को अगर हम नाम करें तो military conquest, gunboat diplomacy, unequal treaties, subsidization of preferred affections, economic penetration through private companies followed by intervention when those interests are threatened और रेजीम चेंज। देखिए इस एक स्टेटमेंट में ना यूएस के इतिहास को ब्रीफ कर दिया हमने, यानी कि यूएस की जो पॉलिटिकल मोटिव्स है लैटिन अमेरिका को लेकर, ठीक है, उसको हमने ब्रीफ कर दिया कि ये सारी पॉलिसीज उन्होंने यूज करी है। तो सबसे पहले तो डायरेक्ट मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट है कि यूएस की सेना गई, जाकर लड़ी और कॉन्कर कर लिया, तो ये तो सबसे बेसिक है। लेकिन उसके बाद है गन बोट डिप्लोमेसी। आप क्यों डायरेक्ट जाके अपने सैनिकों की जानों को व्यर्थ करें जब आप अपनी बड़ी बंदूकें दिखाकर डरा सकते हैं। This is gun boat diplomacy. काफी कार्टून फेमस हुए जिसमें रूजवेल्ट जो है वो कोलंबिया को एक बहुत बड़ी तोप दिखा रहे हैं, यूरोप को जो है वो अपनी गन्स दिखा रहा है, यूएस सदर्न अमेरिकन कंट्रीज को जो है वो अपनी गन्स दिखा रहा है। तो बेसिकली कैरेबियन के आसपास के जो आइलैंड्स हैं, ठीक है, जो कि सबसे, जो कि कॉलोनियल पीरियड में सबसे ज़्यादा या एक कनेक्टर का काम भी करते थे, प्लस सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन भी देते थे। अमेरिकन्स को भी, यानी यूएस को भी दिया उन्होंने प्रोडक्शन निकालकर, इंग्लिश को भी दिया, फ्रेंच को भी दिया, स्पेनिश को भी, पोर्तुगीज को भी। आज हम देखेंगे उनका नाम, राइट। लेकिन उनमें से मैंने हाइशियन रेवोल्यूशन आपको करवा दिया है, राइट, अगर आपको याद होगा तो फ्रेंच कॉलोनी थी Haitian revolution. Now so gunboat diplomacy का मतलब ये होता है कि आप जो है वो केवल अपनी नेवल फोर्स के द्वारा इंटिमिडेट करते हैं सामने वाली पॉलिटिकल शक्ति को, और सामने वाली पॉलिटिकल शक्ति को विवश होना पड़ता है आपके सामने। क्यों? क्योंकि आपके पास ज़्यादा रिसोर्सेज हैं। ठीक है, सिंपल सी बात। This is gunboat diplomacy. उसके बाद अनइक्वल ट्रीटीज। अनइक्वल ट्रीटीज तो मैंने आपको इंडिया के इतिहास से हम पढ़ते आ ही रहे हैं। अनइक्वल ट्रीटीज का मतलब ये होता है कि वन साइडेड ट्रीटीज की एक साइड झुकाव हो, तो यूनाइटेड ऐसी ट्रीटीज में फंसा लेना, ठीक है, डिप्लोमेटिकली सामने वाली पॉलिटिकल शक्ति को ऐसे सिचुएशन में फंसा लेना जहां पर वो मजबूर हो जाए ऐसी वन साइडेड ट्रीटी करने में जिनसे उनके इंटरेस्टों की, इंटरेस्ट की हानि हो और यूएस के ऑब्वियसली इंटरेस्ट जो है वो फुलफिल हो। सब्सिडाइजेशन ऑफ प्रेफर्ड अफेक्शंस। अब ये सब्सिडाइजेशन ऑफ प्रेफर्ड अफेक्शंस देखिए क्या है। अब यूएस के इकोनॉमिक इंटरेस्ट देखिए क्या है, या मैंने आपको थ्रू आउट अभी तक वर्ल्ड history में बताया है, इंपोर्ट बढ़ाओ और एक्सपो, इंपोर्ट घटाओ और एक्सपोर्ट बढ़ाओ, this is the core of the economic interest. ठीक है, एक्सपोर्ट कब बढ़ेगा? जब आपके मेनलैंड में प्रोडक्शन होगी।
So North America South America में यूएस को एक्सपोर्ट बढ़ाना है, दैट मीन्स यूएस को करना है प्रोड्यूस। अगर यूएस को प्रोड्यूस करना है, दोनों मतलब है ना, यूएस ही अकेला प्रोडक्शन वाला कंट्री बने, तब इसका मतलब यही होगा, तभी जो है वो यूएस सबसे ज्यादा प्रोडक्शन दे सकता है। That means North America South America में सबसे ज्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन यूएस में हो, और जो साउथ अमेरिकन कंट्रीज है उनमें इंडस्ट्रियलाइजेशन हो ही ना। ठीक है, अगर साउथ अमेरिका में इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं होगा, इस, इस छोटे से पॉइंट को यानी कि इस कॉन्सेप्ट को अचीव करने के लिए, इस, इस बेसिक फंडे को अचीव करने के लिए क्या करना होगा? साउथ अमेरिका में इंडस्ट्रियलाइजेशन ना आए या साउथ अमेरिका में इंडस्ट्रियलाइजेशन बूम ना पकड़े, इसके लिए साउथ अमेरिका से जो बहुत पुराने समय से चले आ रहे एक्सपोर्ट्स हैं उनको प्रमोट करके रखो। यानी South American coffee, South American potatoes, tomatoes, vegetables, gold, silver, जितना भी एक्सपोर्ट है साउथ अमेरिका से उसको प्रमोट करके रखो। अगर साउथ अमेरिका अपने ट्रेडिशनल एक्सपोर्ट्स को प्रमोटेड रखेगा, राइट, तो उनकी इकोनॉमी इतनी चलती रहेगी that they would not need an industrial revolution. ठीक है, if they don't need an industrial revolution they will never have one, because US will make sure that कि कोई भी बड़ी इंडस्ट्री वहां पर एस्टेब्लिश ना हो जो कि मास प्रोडक्शन कर सके और यूएस को चैलेंज कर सके। ठीक है, सो दिस वाज, ये था उनका सब्सिडाइजेशन ऑफ प्रेफर्ड अफेक्शंस। ऐसे बिजनेसेस को सब्सिडाइज करना जिसके तहत साउथ अमेरिका से केवल उन्हीं प्रोडक्ट्स का एक्सपोर्ट बढ़े जो कि ट्रेडिशनली वो कर रहे थे, इसलिए इंडस्ट्रियलाइजेशन वहां पर आ ही ना सके, या इस तरह कहा जाए कि पूरे टोटल अमेरिकाज, नॉर्थ, सेंट्रल और साउथ अमेरिका में केवल यूएस या कुछ एक ऐसे यूएस से एफिलिएटेड कुछ एक ऐसे पॉलिटिकल रीजन्स रहे जो इंडस्ट्रियली अपने आप को, मतलब इंडस्ट्रियली रेवोल्यूशनाइज करें अपनी इकॉनमी को। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट चीज, economic penetration through private companies followed by intervention when those interest are threatened और रेजिम चेंज। देखिए अब बेसिकली यूएस क्या कर रहा है, US North America South America में mid mid nineteen century twenty century में यूएस एकमात्र पूरे अमेरि-, अमेरिकाज में सबसे बड़ी जो है वो इकोनॉमिक शक्ति है, और यूएस डिक्टेट कर रहा है कि कौन क्या बिजनेस करेगा, और यूएस ही जो है वो लोन बांट रहा है सबको। सो दैट मीन्स यूएस जो है वो सबको डेप्ट ट्रैप कर रहा है, यानी उधार में फंसा रहा है सबको। सो जिस देश को यूएस ने उधार दिया वो देश या वो पर्टिकुलर रीजन अगर उधार समय पे नहीं चुका सका तो उधार की एग्रीमेंट में ये बात लिखी होती थी कि आपका ये पर्टिकुलर पोर्ट या पर्टिकुलर ये फैसिलिटी हम सीज कर लेंगे।
सो वहाँ पर यूएस गवर्नमेंट तो जाएगी नहीं, वहाँ पर जाएगा कोई यूएस का मर्चेंट जाकर एस्टेब्लिश करेगा अपने ऑर्गेनाइजेशन को, राइट, दूसरे सदर्न लैटिन अमेरिकन कंट्री में। अब अगर वहाँ के, वहाँ की लैटिन अमेरिकन सरकार अगर उस यूएस कैपिटलिस्ट को कोई समस्या प्रोवाइड करती है, समस्या देती है, तो यूएस गवर्नमेंट इसको डायरेक्ट जो है वो यूएस गवर्नमेंट की अथॉरिटी को चैलेंज समझेगा और now US government have the excuse to, excuse है उनके पास कि वो अपने ट्रूप्स को वहाँ पर स्टेशन कर सके और यूएस अपनी सेना भेजता है वहाँ पे और अटैक कर देते हैं वो। सो दिस इज एक साइकिल है, ये एक तरीका है कि किस तरह वो इकोनॉमी को रेगुलेट करते हैं, ठीक है। So economic penetration through private companies followed by intervention when those interest are, interest are threatened और रेजीम चेंज। या तो यूएस क्या करता है, वहाँ पर दंगे करवा देगा यूएस वहाँ पर, देखिए कोई भी देश हो वहाँ पर प्रेशर ग्रुप्स मौजूद रहेंगे ही। भारत में भी कई तरह के प्रेशर ग्रुप्स हैं, पाकिस्तान में भी, अफगानिस्तान में भी और सदर्न लैटिन अमेरिका में भी प्रेशर ग्रुप्स रहे होंगे। यूएस क्या करता था, उन प्रेशर ग्रुप्स को मोटिवेट करता था, उनको हथियार प्रोवाइड करता था, जैसे निकारागुआ में कॉन्ट्रासगोस ने हथियार प्रोवाइड किए, ठीक है। कोलंबिया में कार्टेल्स के खिलाफ जो है वो वहाँ की सरकार को ही हथियार प्रोवाइड किए। जरूरी नहीं है कि वहाँ के लोकल पॉपुलेशन को, लेकिन गवर्नमेंट को भी सब्सिडाइज करता था हथियारों के लिए, ठीक है। या पूरी की पूरी सरकार ही चेंज करा देना, regime change. Now many Latin American nations are attaining, attaining political independence were subjected to American imperialism. अब 1800s यानी कि नाइनटीन सेंचुरी के शुरुआती डेकेड में हाइशियन रेवोल्यूशन को फॉलो करते हुए एक एक करके सदर्न या लैटिन अमेरिकन जो कॉलोनीज हैं वो डीकोलोनाइज हुई और वहाँ पर इंडिपेंडेंट राष्ट्र जो है वो एस्टेब्लिश हुए। अब हमें उनकी सरकारें देखनी है कि किस तरह की और यूएस ने किस तरह उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट को अपने कंट्रोल में रखा। So US though never became a proper colonist like England और फ्रेंच और Spanish were once, but economically colonize कर रखा है यूएस ने काफी लंबे समय तक। नॉर्थ, वैसे तो साउथ अमेरिका आज भी यूएस के कंट्रोल में ही है पूरा का पूरा, मतलब अमेरिका जो है वो यूएस के कंट्रोल में ही है, ठीक है, इकोनॉमिकली कह सकते हैं आप एक तरह से। नाउ इस मैप के तहत मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह डीकोलोनाइज हुआ है हमारा लैटिन अमेरिका, ठीक है। सो ये जो आपका मैप है, दिस मैप, राइट, इस मैप में आप देख सकते हैं कि ये मैंने आपको पुराने राज्य बताए हैं कि किसके कंट्रोल में क्या है। सो जो पर्पल कलर का है, this is, that is the viceroyalty of Brazil and that was under the control of Portuguese. So Brazil was under the control of Portuguese and the rest was under the control of Spaniards. और जो गिनी रीजन है, गिनीज वाला जो रीजन है, Not Guinea but Guyana वाला जो रीजन है that was under the control of French and British. ठीक है, उसके अलावा जो करेबियन आइलैंड्स है, करेबियन आइलैंड्स में फ्रेंच कंट्रोल भी था, ब्रिटिश कंट्रोल भी था, स्पेनियार्ड्स भी थे और पोर्तुगीज भी थे। ठीक है, क्योंकि बहुत प्रोडक्शन देता था फ्रेंच। मैंने बताया ना, Haitian, Haiti was a French colony. ठीक है, अब ये दूसरा मैप देखिए, इस मैप में आपको क्लियरली दिखाया हुआ है कि किसने कब जो है वो डिकोलोनाइज किया अपने आप को, किस अमेरिकन कंट्री ने कब अपने आप को, किस साउथ अमेरिकन रीजन ने कब अपने आप को डिकोलोनाइज किया है। So starting from Mexico, Mexico 1827 में डिकोलोनाइज हुआ। देखिए इसमें ना ये जो बॉक्स लिखा है इसके अंदर डेट लिखी हुई है, उस बॉक्स का जो कलर है ना, दैट कलर मीन्स कि ये किसकी कॉलोनी थी। तो आप यहाँ पर साइड में जो कॉर्नर में बॉक्स है इसमें देखिए इंडिपेंडेंट कंट्रीज है, ठीक है। उसके अलावा Spain, Spanish, British, Dutch, French, Portuguese, और ये बॉक्स में ऐसे डेट लिखी हुई है, ठीक है। So Mexico, according to this, Mexico 1827 में आज़ाद हुआ किससे? स्पेन से, ठीक है। हायाती 1804 में आज़ाद हुआ किससे? फ्रेंच से। सेंटो डोमिंगो 1827 में आज़ाद हुआ किससे? स्पेन से। Similarly Brazil, Bolivia, Paraguay, Chile, Argentina, Peru, Ecuador, Colombia, Venezuela, ठीक है, United Province of Central America, UPCA, British boundaries, British Honduras, Puerto Rico, ये सारे आपको दिए हुए हैं यहाँ पर, ठीक है। सो मैं साइड हो जाता हूँ, इसका आप जो है वो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट मैप है। इस मैप में आपको क्लियरली, क्लियरली समझ आ जाएगा कि किसने किसको कब कॉलोनाइज किया, मतलब डीकोलोनाइज कौन कौन सी कंट्री कब हुई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Now causes for economic dependency of Latin America. हमें यह समझना है कि लैटिन अमेरिका यूएस पर इकोनॉमिकली डिपेंडेंट क्यों हो गया, ठीक है। हम ये जानते हैं कि इकोनॉमिकली जो लैटिन अमेरिका की इकोनॉमी को, इकोनॉमी को यूएस ने कंट्रोल किया है, लेकिन कारण हम देखते हैं क्या है उनके पीछे। तो सबसे पहला देखिएगा कॉलोनियल लेगेसी। कॉलोनीज जब हटी लैटिन अमेरिका से, यानी लैटिन अमेरिका जब डीकोलोनाइज हुआ तो उसके बाद ये समस्याएँ क्या रह गई वहां पे, ठीक है, क्या लेगेसी छोड़ गए वो। Now during colonial times most Latin Americans worked for large land owners. The employers paid their workers with vouchers that could be used only at their own supply stores. Since wages were low and prices were high, workers went into debt. Their debt accumulated and passed from one generation to the next. These free workers were almost like slaves in a system known as peonage.
The land owners on the other hand only got wealthier and after independence. ठीक है, अब देखिए यहाँ पर पीएनएज समझाता हूँ मैं आपको बेसिकली क्या है। ठीक है, during colonial period and even after independence, जो देखिए जो मैक्सिमम पॉपुलेशन होती है ना, जो मेन पॉपुलेशन होती है किसी भी रीजन की, वो मोस्टली पीजेंट्री रहती है। ठीक है, medieval, early modern, modern times में भी। ठीक है, तो जो पीजेंट्री है लैटिन अमेरिका की, वो क्या कर रही थी? वो मजदूरी कर रही थी। कहाँ मजदूरी कर रही थी? बड़े लैंड ओनर्स की ज़मीनों में। हो सकता है उन ज़मीनों पे वो फार्मिंग कर रहे हों, हो सकता है कि माइनिंग कर रहे हों, हो सकता है कि कंस्ट्रक्शन कर रहे हों, वो अलग-अलग चीज़ें हैं, लेकिन वो मजदूरी कर रहे थे बेसिकली किसी ना किसी तरह की। और किस तरह का इकोनॉमिक स्ट्रक्चर था कॉलोनी में कि जो मजदूर को पैसे नहीं दिए जा रहे थे। ठीक है, अगर आप मजदूर को पैसे देंगे तो वो तो रियल मनी हो जाएगी ना, और रियल मनी को वो एक्यूमुलेट करके, रियल वेल्थ एक्यूमुलेट करके थ्रेट बन सकता है। तो आप अपने मजदूर को रियल मनी ना देकर वाउचर्स देंगे। जैसे प्रेजेंट डे टोकन करेंसी चलती है ना, नोट, ठीक है। सो अगर आप वाउचर्स देते हैं लोगों को, अपने मजदूरों को, तो वो केवल वहीं खर्च कर सकते हैं जहाँ पर आप उन्हें खर्च करने दें। यानी कि इंडियन रूपी नोट आप इंडिया में ही खर्च कर सकते हैं। Indian rupee note is actually a voucher जिसको आप इंडिया में ही खर्च कर सकते हैं अगर आप, आपके पास नोट है तो। अगर आपका, आपके पास इलेक्ट्रॉनिक मनी है, you can convert, but electronic money भी रुपीज में रहती है, राइट। आपको कन्वर्ट करवाना पड़ता है उसे डॉलर्स में या पाउंड्स में, ठीक है, या यूरोज में, देन यू कैन, और फीस देनी पड़ती है उस कन्वर्जन के लिए, ठीक है। सो जिस तरह का मॉडर्न सिस्टम है उसी तरह का मैं कंपेयर कर रहा हूँ मॉडर्न इकोनॉमिक सिस्टम से उस समय के मॉडर्न करेंसी या मॉनेटरी सिस्टम से उस समय के करेंसी या मॉनेटरी सिस्टम को, ठीक है। खैर, सो वाउचर्स जो थे उस वाउचर्स को केवल आप सिलेक्टेड स्टोर्स में ही खर्च कर सकते हैं। सो वो स्टोर भी किसकी है? वो स्टोर भी उन्हीं लैंड ओनर्स के, उन्हें, उन्हीं बड़े कैपिटलिस्ट की है, ठीक है। सो दैट मीन जितना वो आपको देंगे उतना ही आप खर्च करेंगे और उन्हीं जगहों पे खर्च करेंगे जहाँ पर वो आपको बोलेंगे कि आप यहाँ पर खर्च कर सकते हो। This is how currency works actually. जो किसी भी कंट्री की करेंसी है वो इसी तरह काम करती है। अदरवाइज जो एक्चुअल करेंसी आप कहें, so it is precious metals. और जब से रिफाइनरी, मतलब रिफाइनिंग शुरू हो गई ऑयल, ऑयल की, तब से जो पेट्रो वेल्थ है वो भी आप कह सकते हैं कि एक्चुअल, मतलब एक्चुअल करेंसी है ही। अदरवाइज बाकी नोट वगैरह ये सब टोकन करेंसीज होते हैं, वाउचर्स होते हैं। खैर, सो जैसे प्रेजेंट डे का टोकन करेंसी है, नोट्स का सर्कल है, उसी तरह का वहाँ पर वाउचर्स थे। लेकिन अभी कंट्री वाइज कंट्री बट गए हैं। वहाँ पर क्या था, केवल मान लीजिए किसी एक अभी क्या है कि पूरे इंडिया में सेम तरह के बैंक नोट्स चल रहे हैं, ठीक है। पहले ये हुआ करता था कि मतलब यानी कि साउथ लैटिन अमेरिका की बात कर रहा हूं मैं, वहां पर क्या था कि मान लीजिए कोई एक, अ, किसी एक बड़े कैपिटलिस्ट का, किसी एक बड़े मर्चेंट का कोई प्लांटेशन है, मान लीजिए पाँच हज़ार एकड़ का, ठीक है, तो उस पाँच हज़ार एकड़ में उसने जो है वो जितने भी मजदूर रखे हुए हैं उनको वो अपने नाम के वाउचर्स बांट रहा है, और उस पाँच हज़ार एकड़ के अंदर जितने भी सलून्स हैं, जितनी भी दुकानें हैं, जितना भी मार्केट है, वहां पर उसी के नाम का क्या चल रहा है, वाउचर्स चल रहे हैं, ठीक है। नाउ अब इससे देखिए हो क्या रहा है। अब पीएनएज समझाता हूं मैं आपको, डेट, डेप्ट एक्यूमुलेशन क्या है। अब मान लीजिए वाउचर्स आपको दे रहे हैं, ठीक है, यानी कि एक्चुअल करेंसी नहीं दे रहे आपको, यानी कि आपके पास और कोई जरिया नहीं है कमाने का, आपको जो दिया गया है उसी से ही आप जो है वो गुजर बसर कर सकते हैं, आप फंस गए हैं उस सर्कल, उस इकोनॉमिक सर्कल में, ठीक है। नाउ अब महंगाई थी ज्यादा, वाउचर्स थे कम, सो इवेंचुअली उधार देने वाले बहुत सारे थे, सो जो मजदूर था वो उधार में फंस जाता था, ठीक है। अब मजदूर उधार के बदले क्या दे, उसके पास गारंटी देने के लिए कुछ नहीं है, तो वो गारंटी देता था कि अगर मैं इतने समय में उधार नहीं दे सका तो मैं इतने महीने, इतने दिन, इतने साल गुलामी करूंगा, स्लेवरी करूंगा। This came to be known as peonage, ठीक है, जिसको दास्ता कहा जाता है। मतलब भारत में दास्ता के नाम से ये प्रचलित था, भारत में भी था ये सेम चीज, सेम फंडा भारत में भी था कि अगर कोई मजदूर इतने समय में, जिसको बेगार के रूप में भी यूज किया गया, लेकिन बेगार जो है वो कलेक्ट करती थी अथॉरिटी, अंग्रेजों ने बेगार कलेक्ट करी, लेकिन दास्ता में क्या होता था कि आप जो है वो डेप्ट समय पे नहीं दे पाए तो उसके बदले आप मजदूरी करके वो डेप्ट चुकाएंगे। सो जनरेशन टू जनरेशन ये मजदूरी पास होती थी। सो दैट मीन्स आपको किसी एक फैमिली के किसी दो तीन बंदों को जो है वो वाउचर्स देने हैं कुछ समय के बाद, उसके बाद वो आपके डेप्ट सर्कल में फंस जाएंगे and then they will continue to work for you for free because they will be encircled into डेप्ट, वो डेप्ट में फंस गए होंगे। सो एक बहुत बहुत ही मतलब इकोनॉमिकली उनके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल और मजदूरों के लिए बहुत बड़ा जो है वो समस्या का कारण रहा ये पीएनएज सिस्टम। और ये पीएनएज सिस्टम आफ्टर, देखिए कॉलोनियल लेगेसी क्या है, ये जो पीएनएज सिस्टम है, इट, ये पीएनएज सिस्टम बना रहा आफ्टर इंडिपेंडेंस, किसमें, इन लैटिन अमेरिकन कंट्रीज में। Many new Latin American governments took over the lands owned by native people and by the Catholic Church. It then put those lands up for sale. Wealthy landowners were the only people able to afford to buy them, and they snapped them up. But as one Argentinian newspaper reported, their greed for land does not equal their ability to use it intelligently. Unequal distribution of land and its poor use combined to prevent social and economic development in Latin America. देखिए, लैटिन अमेरिका जब तक आज़ाद नहीं था तब तक लैंड ओनर्स और पीएनएज वाला सिस्टम था। आज़ाद होते ही जो भी गवर्नमेंट रही, मान लीजिए पेरू की, कोलंबिया की, जो भी गवर्नमेंट रही, उस गवर्नमेंट ने उन लैंड ओनर्स से वो ज़मीनें ऑब्वियसली छीन ली। क्यों? क्योंकि वो लैंड ओनर्स जो है वो कैप, वो कॉलोनिस्ट थे, वो तो चले गए वापस। मान लीजिए स्पेन के हैं, पुर्तगाल के, वो तो चले गए वापस, तो उनसे उन्होंने ज़मीनें छीन ली। अब इन ज़मीनों को वो मजदूरों में तो बांटेंगे नहीं, इन ज़मीनों की अब उन गवर्नमेंट्स ने लगाई बोलियां, और ये ज़मीनें खरीदने के लिए आए अब या तो ब्रिटेन से, क्योंकि जहां से स्पेन और पुर्तगाल उठा वहां पर ब्रिटेन, फ्रांस और यूएस के मर्चेंट आ गए, और ज़्यादातर यूएस के मर्चेंट ब्रिटेन के मर्चेंट। तो ब्रिटेन और यूएस के बड़े लैंड ओनर्स या उस समय के भी वहां के नेटिव भी बड़े लैंड ओनर्स ने क्या किया, उन ज़मीनों को परचेज करना शुरू किया और वही पीएनएज सिस्टम चालू रखा। ठीक है, और एक इससे सबसे बड़ी समस्या ये हुई कि अगर ब्रिटेन, यूएस और वहां के लोकल अगर खरीद रहे हैं ज़मीन, तो उन ज़मीनों का करना क्या है, उन ज़मीनों को किस तरह पूरे राष्ट्र की इकॉनमी में, इकॉनमी को डेवलप करने के लिए यूज़ करना है, इस तरह की कोई व्यवस्था या इस तरह का कोई मैनेज्ड प्लान जो है वो नहीं बना सके वहाँ के लैंड ओनर्स। इसी वजह से इकोनॉमिक और पॉलिटिकल डेवलपमेंट नहीं हो सका सदर्न अमेरिकन या लैटिन अमेरिकन कंट्रीज का। जिसके विपरीत आप USA को देखेंगे तो USA ने नॉर्थ अमेरिका का कोस्ट टू कोस्ट कवर कर रखा है, समझ रहे हैं ना, नॉर्थ अमेरिका का कोस्ट टू कोस्ट कवर कर रखा है, कोई भी रीजन बीच में छोड़ा नहीं हुआ। नॉर्थ अमेरिका यानी अटलांटिक ओशियन से पैसिफिक ओशियन को कनेक्ट करने वाली पनामा कनाल के दरवाजे पर यूएस बैठा है। ठीक है, साउथ अमेरिका से अटलांटिक ओशियन में ट्रेड होने वाला जो गुयाना वाला जो रीजन है उसको ब्रिटेन और फ्रांस ने आज भी अपने कंट्रोल में रखा हुआ है। और बीच बीच के बहुत सारे छोटे छोटे आइलैंड जो हैं वो यूके, ब्रिटेन, फ्रांस, यूएस ने सबने अपने कंट्रोल में रखे ही हुए हैं। वो इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पोर्ट्स है, इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक पॉइंट्स है। So that that means land mass का इस तरह का स्ट्रेटेजिक यूज जो है वो कोई भी लैटिन अमेरिकन गवर्नमेंट नहीं कर सकी। उन्होंने अपने मुनाफे के लिए, अपने मुनाफे के लिए जमीनें जो हैं वो जबरदस्त तरीके से बांट दी। ठीक है, अब यहां पर आप मुझे बताएंगे कि किस मुगल बादशाह के समय में किस मुगल वजीर ने एक ऐसा ही जमीनों को बांटने का system after the death of Aurangzeb introduce किया था, जिससे, जिससे एक लिमिटेड समय में ज्यादा से ज्यादा पैसा जो है वो मुगल बादशाहत के पास आ जाए, यानी कि मुगल खजाने में आ जाए, ताकि जो इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहे हैं उससे लड़ा जा सके, जो कि एक शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए तो एक अच्छी रेमेडी थी, but in the long run उसने जागीरदारी क्राइसिस के रूप में एक बहुत बड़ा विकराल रूप लिया after the death of Aurangzeb. Aurangzeb की बात नहीं कर रहा हूं मैं, मुझे आप बताएंगे कमेंट में। अगर आप इस डिटेल को फॉलो कर सकते हैं तो मैं समझ जाऊंगा कि आपने मॉडर्न history पढ़ी है। और ये जो पूरा मैंने आपको बताया ना, ये एनसीईआरटी से है, बाहर से भी नहीं है। अगर आप जवाब दे सकें अभी, क्योंकि मैं पढ़ रहा हूँ कमेंट्स, अगर आपने जवाब दिए तो मुझे लग जाएगा पता कि आपने एनसीईआरटी तो एटलीस्ट पढ़ी है, ठीक है। सो वही सेम चीज़ जो है वो वहां पर हो रही है वेनेजुएला में या इक्वाडोर में या उसके अलावा कोलंबिया में, कि वहां की जो सरकारें हैं वो अपनी ज़मीनों को लोकल बिजनेसमैन मर्चेंट्स को बेच रहे हैं, उनको ऑर्गेनाइज नहीं कर रहे, नेशनलाइज नहीं कर रहे उनको। जबकि यूएस के जो मर्चेंट्स हैं उन्होंने बहुत केयरफुली जो है वो पार्लियामेंट में जो क्या कांग्रेस है वहां पर अपनी जगह बनाई और उन्होंने अपने बात जो है वो रखी है। उन्होंने केयरफुली डिजाइन किया, कोस्ट टू कोस्ट मैनेज किया पूरे यूएस को, क्योंकि वो जानते हैं Pacific as well as Atlantic trade पे हमारा होल्ड होना चाहिए, तभी हम एक जो है वो ग्लोबल शक्ति बन सकते हैं, जो कि नहीं कर सके कौन? अर्जेंटीनियन, जिसमें जिसमें से फॉर एग्जाम्पल अर्जेंटीनियन न्यूज़पेपर ने क्या कहा है, their greed for land does not equal their ability to use it intelligently. Unequal distribution of land and its poor use combined to prevent social and economic development in Latin America. So we got that, right? आगे बढ़ते हैं। So that was colonial legacy. अब देखते हैं political instability and totalitarian rulers. अगला कारण देखते हैं कि क्यों लैटिन अमेरिकन रीजन जो है वो इकोनॉमिकली इंपीरियलाइज कर लिया गया यूनाइटेड स्टेट द्वारा। जवाब है कि आज़ाद तो हो गए, लेकिन किस तरह की सरकार बनेगी, है ना। भारत की आज़ादी के बाद भी तो यही सवाल था ना। देखिए, गांधी जी क्यों हिंसा को प्रमोट नहीं कर रहे थे? क्या गांधी जी के पास शारीरिक बल नहीं था? जो व्यक्ति तेईस-तेईस दिन तक, इतनी बुढ़ापे में आने के बाद भी जो व्यक्ति तेईस-तेईस दिन तक भूखा रह सकता है, जो व्यक्ति कई-कई किलोमीटर तक हर रोज इतने बुढ़ापे में भी पैदल चल सकता है, क्या उस व्यक्ति के पास शारीरिक बल नहीं है? क्या उस व्यक्ति के पास मानसिक बल नहीं है? क्या वो व्यक्ति हिंसा नहीं देख सकता या कर सकता? डेफिनेटली कर सकता है। क्या वो व्यक्ति जो कि इतना बेहतरीन ओरेटर है, इतना बेहतरीन जो है वो एसेइस्ट है, क्या वो लोगों में हिंसा के प्रति जागृति नहीं इकट्ठा कर सकता? डेफिनेटली कर सकता है। ही न्यू दैट रोड, वो इस, उस रास्ते को जानते थे। वो जानते थे कि आज़ादी पाने के लिए रास्ते कई हैं, ठीक है, लेकिन हमें केयरफुली रास्ता चूज करना पड़ेगा क्योंकि आज़ादी के बाद जो है वो कंसिक्वेंसेस दिखाएंगे। दैट मीन्स हिंसा से मिली हुई आज़ादी आज़ादी के बाद भी हिंसा करवाएगी। तो देखिए, अहिंसा अहिंसा करते हुए भी कितनी ज्यादा हिंसा हुई, समझ रहे हैं आप। गांधी जी जानते थे कि कोलेट्रल होंगे कई जगह पे, या नॉट जस्ट गांधी जी, लेकिन उस समय के कई बहुत सारे जो है वो जो भी इंटेलिजेंशिया था इंडिया का, वो लोग जानते थे कि हिंसा होगी, क्योंकि एक बहुत मतलब मुद्दा ही ऐसा है आज़ादी, इसमें हिंसा होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, लेकिन हमें उसको कंट्रोल रखना है, ठीक है। सेम चीज़ मैंने आपको बोला ना, वर्ल्ड history को मैं मॉडर्न history से, इंडियन मॉडर्न history से हम जोड़ के चलेंगे, तभी हमारा परसेप्शन जो है वो ज़बरदस्त तैयार होगा, राइट। खैर, So political instability and totalitarian rulers की बात कर रहा था, तो बेसिकली मैंने इंडिया की बात इसलिए इंक्लूड करी क्योंकि भारत में भी यही मुद्दा रहा था कि आज़ादी के बाद किस तरह की सरकार होनी चाहिए, ठीक है। तो वही सेम मुद्दा जो है वो लैटिन अमेरिका में भी था कि हम स्पेनियार्ड से, पोर्तुगीज से आज़ाद तो हो जाएंगे, लेकिन अब हमारे पास किस तरह की सरकार आएगी। तो स्पेनिश और पुर्तगालियों से लड़कर वहां के मिलिट्री लीडर्स ने आज़ादी प्राप्त करी। उन मिलिट्री लीडर्स को लड़ने के लिए हथियार, रिसोर्सेज, इक्विपमेंट्स यूएस ने प्रोवाइड करे, ठीक है। नॉट जस्ट यूएस लेकिन अन्य यूरोपियन शक्तियां जो कि स्पेनियार्ड्स, यानी कि जैसे कि ब्रिटेन, अ, या फ्रांस, जो कि स्पेनियार्ड्स और पोर्तुगीज की जो है वो कॉलोनीज साउथ अमेरिका से हटाना चाहता था, और यूएस मर्चेंट्स अपना इकोनॉमिक जो है वो imperialism वहां पर एस्टेब्लिश करना चाहते थे, तो दे फंडेड द रेवोल्यूशंस। तो जो lead, not in every case but in some manner they, yes they funded, ठीक है, but not in the whole sense कि उन्होंने ही दिलवाई है आज़ादी, ऐसा नहीं। हथियार मतलब कहने का मतलब ये कि अब अगर मान लीजिए अब बोलीवार को हथियार खरीदने हैं तो वो कहाँ से खरीदेगा, उनके पास तो आर्सेनल है नहीं, आर्सेनल तो यूएस में है तो वो वहां से इंपोर्ट करेगा, या ब्रिटेन में आर्सेनल वो वहां से इंपोर्ट करेगा, इस तरह। नाउ अब जो आज़ादी मिल गई अब इन लैटिन अमेरिकन कंट्रीज को, और जो मिलिट्री लीडर्स जिन्होंने आज़ादी दिलवाई है लड़ झगड़ के अगर, तो बेसिकली उन मिलिट्री लीडर्स ने अपने आप को जो है वो डिक्टेटर्स या शासक जो है वो घोषित कर दिया। बहुत कम केसेस में कन-, अ, डेमोक्रेसी या एक पार्लियामेंट जो है वो एस्टेब्लिश हुई, ठीक है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए उस समय के जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स हैं ना, या उस समय के जितने भी फिलोसफर्स हैं, उन्होंने ये कंक्लूजन क्रिएट किया था कि अगर कॉलोनी आज़ाद होगी ना तो उसके बाद कुछ समय तक डिक्टेटरशिप रहनी चाहिए ताकि स्टेबिलिटी बने। जैसे मैंने भारत के लिए कहा था ना कि भारत अगर आज़ाद होता है तो कुछ समय तक एक स्ट्रांग गवर्नमेंट रहनी चाहिए, 15-20 साल, ताकि आज़ादी के बाद की जो, यानी कि जुड़ा रहे आज़ादी के बाद भारत, बिखरे ना। उसके बाद हम धीरे-धीरे जो है वो रिफॉर्म्स पर काम कर सकते हैं। सबसे पहला काम है भारत को बिखरने नहीं देना, और वही काम शुरुआती कांग्रेस सरकार ने करा। पटेल जी ने बहुत बेहतरीन तरीके से केयरफुली जो है वो बांधा है इंडिया को, और फिर उसके बाद पटेल जी के जाने के बाद नेहरू जी ने बहुत बेहतरीन तरीके से जोड़ कर रखा है, ठीक है, टूटने नहीं दिया। वैसे कई हिस्से टूट भी गए, जो पोटेंशियल था टूटने का वो बहुत ज़्यादा था, ठीक है, इसलिए कई जगहों पर नेहरू की सरकार को डिक्टेटरशिप कहा भी गया है, क्योंकि वो ज़रूरत थी उस समय की, क्योंकि पहली सरकार थी, मैंने बोला ना प्रेसिडेंस नहीं था कि क्या करना है, इसीलिए एक्सपेरिमेंट्स करने पड़े। खैर बाहर पोस्ट इंडिपेंडेंस में हम फिर कनेक्ट करेंगे, लेकिन मैं ये चाहता हूं कि पोस्ट इंडिपेंडेंस के साथ उन इवेंट्स को हम कनेक्ट करें, क्योंकि जब मैं पोस्ट इंडिपेंडेंस पढ़ाऊंगा ना तो पोस्ट इंडिपेंडेंस में मैं वर्ल्ड हिस्ट्री के इन इवेंट्स को आपको एज अ रेफरेंस यूज करूंगा बार बार।
ठीक है, तब आपकी जो है वो वर्ल्ड history के साथ इंडिया की history को कनेक्ट करने की समझ जो है वो डेवलप होगी। ठीक है, खैर वापस आते हैं वर्ल्ड history में, South America, Latin America, right. So Latin America के लोगों को या उस समय के जितने भी पॉलिटिकल फिलोसफर्स हैं उनको ये, उनमें ये सहमति थी कि एक डिक्टेटरशिप होनी चाहिए आज़ाद होने के जस्ट बाद, ताकि माहौल जो है वो जोड़ा रखा जा सके और फिर धीरे-धीरे हम एक जो है वो रिपब्लिक की तरफ कदम बढ़ा सकते हैं। ठीक है, लेकिन उस डिक्टेटरशिप के नाम पर, इस नोशन के नाम पर डिक्टेटरशिप जो है वो लंबे समय तक खिंच जाती थी और वो डिक्टेटरशिप जो है वो फिर वही डिक्टेटरशिप जो है वो इंपीरियलिस्टिक रूप ना ले ले, ये खतरा भी बन जाता था। देखिएगा, political instability also was a widespread problem in nineteen century Latin America. किस तरह देखते हैं। Many Latin American army leaders had gained fame and power during their long struggle for independence. They often continue to assert their power. They control the new nations as dictators or caudillos. आजाद होने के बाद वो उस राज्य के कॉडिलोज बन जाते। कॉडिलो, कॉडिलो का मतलब होता है वार लॉर्ड एक तरह से। वैसे एग्जैक्ट डेफिनेशन नहीं है कॉडिलो की, लेकिन कॉडिलो का मतलब है एक, एक तरह का डिक्टेटर। सो डिक्टेटरशिप एस्टेब्लिश हो जाती है वहां पे, और वही वॉरलॉर्ड जो है वो डिक्टेटरशिप एस्टेब्लिश कर देते हैं, जिसमें से but in typical caudillo it was Juan Vicente Gomez. He was a ruthless man who ruled Venezuela for nearly 30 years after seizing power in 1938. 1935 में जाके उनकी मृत्यु हो गई। All Venezuela is my cattle ranch, he boasted. ठीक है, सो हुआन विंसेंट गोमेज ने वेनेजुएला को आज़ाद करवाया। He was a military leader, और उन्होंने आज़ाद करवाया वेनेजुएला को, और आज़ाद होने के बाद उन्होंने वेनेजुएला को अपने पॉलिटिकल कंट्रोल में ले लिया। सवाल यही है ना कि अब आज़ाद होने के बाद कौन आएगा शक्ति में, ठीक है। सो, जिस तरह ब्रिटेन ने केयरफुली प्लान किया है अपनी कॉलोनीज को इंडिया में, उसी तरह यूएस ने भी लैटिन अमेरिका पे अपने इकोनॉमिक कंट्रोल को बहुत केयरफुली प्लान किया है। ठीक है, सीखा तो अपने पिताजी ब्रिटेन से ही उन्हें, इस तरह कहा जाता है, मतलब दिस इज द सेइंग। ये जो है वो एक मतलब एक दूसरे को ताना मारते हैं ब्रिटेन और यूएस आज भी वहाँ की जनता कि तुम हमारे बेटे हो और हमसे ही सीखा है तुमने सब कुछ। ठीक है, खैर यूएस ब्रिटेन का बेटा है, हाँ। नाउ सो केयरफुली, मैंने बोला ना केयरफुली बिल्ड किया है उन्होंने। ठीक है, कैसे केयरफुली बिल्ड किया है उसका एग्जांपल है Juan Vicente Gomez. Juan Vicente Gomez को, गोमेज ने वेनेजुएला को आज़ादी दिलवाई। ठीक है, वेनेजुएला आज़ाद हुआ, लेकिन आज़ाद होते ही उसने अपने आप को डिक्टेटर एस्टेब्लिश कर लिया।
अब वेनेजुएला को आज़ाद होने के लिए मिलिट्री सप्लाई, इंफॉर्मेशन, ये सारी चीज़ें जो है वो ऑब्वियसली यूएस ब्रिटेन ने दी होंगी, ठीक है, डेफिनेटली दी हैं। सो दैट मीन्स यूएस और ब्रिटेन का लंबा इकोनॉमिक इंटरेस्ट है। दे न्यू दैट हम जो है वो अब कॉलोनाइज करने का पैटर्न हमें बदलना पड़ेगा। देखिए कॉलोनाइजेशन के भी अलग-अलग रूप रहे हैं। पॉलिटिकल कॉलोनाइजेशन रहा है आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू तक, ठीक है, लेकिन अब जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जो कॉलोनाइजेशन चल, चला, ये twentieth century, throughout twentieth century में जो कॉलोनाइजेशन चला वो इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन है, यानी कि इनडायरेक्ट कॉलोनाइजेशन है। आप अपने बंदों को डायरेक्टली अपॉइंट नहीं करते, अपने कलर्स को वहां पर डायरेक्टली अपॉइंट नहीं करते, आप इस तरह का माहौल बनाते हैं कि जो सामने वाला देश है वो आपके इन्फ्लुएंस में रहकर ही काम करे, ठीक है। This way it is, uh, rather efficient, ये एफिशिएंट है और ग्लोबल शक्तियां डेवलप करने में मदद करता है, और उसी डायरेक्शन में यूएस काम कर रहा था, ठीक है। खैर, so Juan Vicente Gomez, ruthless man who ruled Venezuela for 30 years after seizing power in 1908, और एक बार उन्होंने हवाबाजी में बोल दिया कि all Venezuela, all Venezuela is my cattle ranch, पूरा का पूरा वेनेजुएला, वेनेजुएला जो है वो मेरा बाड़ा है जानवरों का, ठीक है, भेड़ बकरियों का बाड़ा है, रेंच है। Now there were some expectations, however, reform-minded presidents such as Argentina's Domining, uh, Domingo Sarmiento made strong commitments to improve ed-, improving education. During Sarmiento's presidency between 1868 and 1874, the number of students in Argentina doubled. ठीक है, सो बेसिकली ये एग्जाम्पल्स हैं, ये एग्जाम्पल्स हैं एक, एक प्रोग्रेसिव लीडर और एज वेल एज एक, एक कॉर्डिलो के, ठीक है। कॉर्डिलो आपका जो है वो गोमेज और दूसरी साइड सरमिएंटो जो है वो प्रोग्रेसिव है, उन्होंने एजुकेशन को डेवलप करने में बल दिया। देखिए एजुकेशन, आप जितने ज़्यादा लोगों को एजुकेट करेंगे ना, वो उतना ज़्यादा मुख्य धारा से जुड़ेंगे। जो व्यक्ति जितने ज़्यादा, ज़्यादा, अ, जितने ज़्यादा व्यक्ति मुख्य धारा से जुड़ेंगे ना इकॉनमी के, उनमें से उतने ही ज़्यादा जो है वो पूंजीपति निकल कर आएंगे। तो अगर अपनी इकॉनमी को अपने ही कंट्रोल में लाना है किसे, लैटिन अमेरिका को, तो उनको अपने ही देश से ज़्यादा से ज़्यादा पूंजीपति निकालने पड़ेंगे। पूंजीपति या कैपिटलिस्ट ज़्यादा से ज़्यादा यूएस अगर ब्रिटेन के रहेंगे तो वो कंट्रोल में रखेंगे, ठीक है। आज के डेट में देख लीजिए जितने भी बड़े बिजनेसेस हैं, जितने भी बड़े बिजनेसेस हैं, ठीक है, कोई भी लाइक अगर कार मैन्युफैक्चरिंग है तो इंडिया में वैसे टाटा एक बहुत बड़ा नाम है, महिंद्रा बहुत बड़ा नाम है, मारुति बहुत बड़ा नाम है, ठीक है, इंडिया के हैं। सो इंडिया की इकोनॉमी में, इंडिया की इकोनॉमी की इकोनॉमी का कंट्रोल जो है वो खुद की इकोनॉमी, सॉरी, इंडिया की गवर्नमेंट का कंट्रोल अपनी खुद की इकोनॉमी पे क्यों है काफ़ी हद तक, ठीक है, यार रहा आज़ादी के बाद काफ़ी समय तक, फिर धीरे धीरे थोड़ा कम हो गया।
ऐसा इसलिए है क्योंकि भारत से कई पूंजीपति निकल कर आते हैं। भारत में अंबानी, अडानी, टाटा, बिरला, इस तरह के बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं, ऐसे ऐसे पूंजीपति हैं जिन्होंने, जो कि भारत के हैं, और अगर किसी देश के अपने खुद के पूंजीपति होंगे तो उस देश का अपनी खुद की इकॉनमी पर कंट्रोल रखने के चांसेस बढ़ जाते हैं, राइट। इसीलिए भारत अपनी इकॉनमी को खुद से कंट्रोल कर सकता है, राइट। लेकिन इस तरह लैटिन अमेरिका में इस तरह के बड़े पूंजीपति नहीं थे, धीरे धीरे डेवलप हुए वहां पर, गोमेज, लोपेज, परेज वगैरह, ठीक है। लेकिन उस समय जस्ट वो आज़ाद हुए तब नहीं थे, ठीक है। तब जो अमीर था वहां पर वो वहां के पुराने जो लैंड होल्डर्स थे या पुराने जो हैं वो बड़े लैंडलॉर्ड्स थे या पुराने मर्चेंट्स या जो अभी आज़ादी मतलब कि आज़ादी की लड़ाई के दौरान जो पॉपुलर हुए लीडर्स थे वही थे वहां के बड़े कैपिटलिस्ट बनने की क्षमता केवल उन्हीं में थी। लेकिन ब्रिटेन में, यूएस में पुराने खेले खिलाए खिलाड़ी थे, कई कई सैकड़ों सालों से उनके बिजनेस चल रहे थे उनके परिवारों के, ठीक है। So this is a difference, आपको समझना पड़ेगा ये किस तरह काम कर रही है इकॉनमी। वैसे मैंने बोला ना इकॉनमी के प्रेजेंट डे इकोनॉमी की जड़ रूट्स में आपको history में से निकाल कर दूंगा और मैं धीरे धीरे डेवलप करूंगा। मैं अभी इतना ज़्यादा नहीं बोलूंगा प्रेजेंट डे इकोनॉमिक सिचुएशंस पर, ओवर द पीरियड, ठीक है, धीरे धीरे सेशन दर सेशन डेवलप करूंगा। इसीलिए मैं बोलता हूं कि मेरे सेशंस के साथ जुड़े रहिए, ठीक है, क्योंकि सेशन दर सेशन धीरे धीरे हम डेवलप कर रहे हैं उस समझ को। खैर नेक्स्ट देखिएगा, आगे बढ़ते हैं हम। सो सारमिंटो ने 1868 से 1874 के बीच डबल कर दिया अर्जेंटीना में number of students. Now but such reformers usually didn't stay in office for long. Eventually a caudillo would return to power, forcing the reformer out at the point of a bayonet or a gun. अब इस तरह का रिफॉर्मर लैटिन अमेरिका में नहीं चल सका। क्यों? क्योंकि अगर इस तरह का रिफॉर्मर लैटिन अमेरिका में रहेगा तो लैटिन अमेरिका से कैपिटलिस्ट निकल आएंगे जो कि डायरेक्टली चैलेंज करेंगे यूएस और फिर यूरोपियन कैपिटलिस्ट को। सो दैट मीन्स अब यूएस और यूरोपियंस की जिम्मेदारी बन जाती है कि इस तरह की वहां पर सरकार लाई जाए, वापस जो है वो इस तरह का वहां पर एक कॉडिलो को अपॉइंट किया जाए जो कि वही पुराने बिजनेस, वही पुराने बिजनेस यानी कि वही जो पुराने कॉलोनियल एक्सपोर्ट्स रहे हैं लैटिन अमेरिका के, उन्हीं को ही चालू रखे ताकि लैटिन अमेरिका इंडस्ट्रियलाइज नहीं कर सके अपने आप को, ठीक है। So eventually a caudillo would return to power, forcing the reformer out at the point of a bayonet or a gun. Bayonet आपने देखा होगा, जो मैचलॉक राइफल्स होती है ना, मतलब या कोई भी राइफल होती है like not three not three होती है, उसके आगे जो चाकू लगता है दैट इज बेयोनेट, ठीक है, जो कि एक राइफल को एक स्पीयर का रूप भी प्रोवाइड करता है अगर गोलियां खत्म हो जाए तो। Now The Caudillos found little opposition. The upper classes usually supported them because they opposed giving power to the lower classes. ठीक है, अब जो लैटिन अमेरिका की अपर क्लासेस थी, जो ट्रेडिशनल मर्चेंट्स थे, लैंडलॉर्ड्स थे, वो ऑब्वियसली रिफॉर्मर्स को हेट करते थे क्योंकि रिफॉर्मर्स जो है वो लोअर तबके के लोगों को मुख्य धारा में लाने का काम कर रहे हैं। यही तो रिफॉर्मिंग है ना, पीजेंट्री को मुख्य धारा में लाए ज़्यादा से ज़्यादा ताकि उनमें से निकल कर आए कौन, कैपिटलिस्ट। ठीक है, अब देखिए ये एजुकेशन का ही नतीजा है कि जो study iq जैसे चैनल हैं जो एस्टेब्लिश हुए हैं। ठीक है, भारत में धीरे धीरे एजुकेशन प्रमोट हुई, तभी भारत में एक प्राइवेट, एक कुछ हैंडफुल ऑफ जो है वो, अ, एम्बिशियस लोग, जैसे गौरव सर हैं आपके, ठीक है, मोहित सर हैं आपके, हैंडफुल, हैंडफुल ऑफ कुछ ऐसे लोग हैं जिनके एम्बिशन के चलते इतना बड़ा प्लेटफॉर्म इकट्ठा हो गया। अदरवाइज यही सारी, यही सारी चीज़ें जो मैं आपको फ्री में यूट्यूब पे पढ़ा रहा हूँ, यही सारी चीज़ें आपको स्कूल, स्कूल्स और यूनिवर्सिटी में पढ़नी पड़ती थी। ठीक है, लेकिन ये हैंडफुल ऑफ लोगों ने जिन्होंने इस नए एजुकेशन सिस्टम की वजह से अपने आप को एजुकेट किया और इस तरह का एक ऐसा प्लेटफॉर्म बना सके जिससे ग्रेटर गुड हो सका। यही रिफॉर्मर्स चाहते थे वहां पर भी कि अगर एजुकेट होंगे ज़्यादा से ज़्यादा लोग तो इस तरह के नए कैपिटलिस्ट, इस तरह के नए इंडस्ट्रियलिस्ट उभर कर आएंगे जो ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करेंगे बाकी लोगों को भी। सो, अगर कुछ लोग एजुकेट होते हैं, मुख्य धारा में आते हैं, तो वो एक ये चेन रिएक्शन है और लोग आते जाएंगे। अब मान लीजिए study iq की वजह से अगर मैं कुछ स्टूडेंट्स को पढ़ा पा रहा हूं तो कल को आप जो है वो जो भी इंफॉर्मेशन गेन करेंगे आप आगे चार लोगों को बताएंगे, है ना। इस तरह से अवेयरनेस फैल रही है ना, ठीक है। So this is how this works. लेकिन ये अवेयरनेस जो मैं आपको फैला रहा हूं, मान लीजिए अगर आप ये यही सेम काम लैटिन अमेरिका में कर रहे होते तो यूएस और ब्रिटेन को ये बात पसंद नहीं आती और आपको एग्जीक्यूट करवा दिया जाता, वो तो वर्स्ट केस सिनेरियो आपको एग्जीक्यूट करा दिया जाए, बट किसी ना किसी तरह आपको जो है वो आपकी आवाज को दबा दिया जाता, ठीक है। But this is not Latin America, India is a free country, ठीक है। नाउ नेक्स्ट देखिएगा, the upper classes usually supported them because they opposed giving power to the lower classes. In addition, Latin Americans had gained a little experience with democracy under European colonial rule, so the dictatorship of a caudillo did not seem unusual to them. But even when caudillos weren't in power, most Latin Americans still lacked a voice in the government. Voting rights and so political power were restricted to the relatively few members of upper and the middle classes who owned property or could read. देखिए, अगर कॉडिलो हो यानी डिक्टेटरशिप हो या ना हो, फिर भी लोग पिसे ही हुए हैं, क्योंकि इकोनॉमिक साइकिल ही ऐसा है कि मुख्य धारा में आने में समय लगता है। भारत की बहुत बड़ी पॉपुलेशन को मुख्य धारा में आने में बहुत लंबा समय लगा आज़ादी के बाद, और अभी भी भारत का एक बहुत बड़ा हिस्सा पॉपुलेशन का मुख्य धारा से नहीं जुड़ा है। उन्हें मुख्य धारा से जोड़ने का काम सरकार का और जो उन लोगों, उन लोगों का है जो ऑलरेडी एस्टेब्लिश कर चुके हैं अपने आप को, राइट। सो एक ये पॉइंट भी था, आपको समझना बहुत जरूरी है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं economies grow under foreign influence. Latin America की इकोनॉमी फॉरेन इन्फ्लुएंस में ग्रो करी, कैसे? When colonial rule ended in Latin America in the early 1800s, the new nations were no longer restricted to trading with colonial powers. Britain and later the United States became the Latin America's main trading partners. देखिए लैटिन अमेरिका में दो मुख्य शक्तियां, स्पेन और पुर्तगाल। सो लैटिन अमेरिका से, लैटिन अमेरिका जब मैं बोलता हूं ना तो Mexico, Central America, Caribbean islands और सदर्न अमेरिका पूरा का पूरा, यानी कि जो स्पेनिश और पोर्तुगीज यानी कि लैटिन भाषाओं के स्पेनिश और पोर्तुगीज डायलेक्ट्स बोलने वाला जो रीजन है पूरा का पूरा, वो लैटिन अमेरिका कहलाता है, ठीक है। सो लैटिन अमेरिका जब तक स्पेन और पुर्तगाल के कंट्रोल में था तो वहां से जितना भी प्रोडक्शन निकल रहा था वो स्पेन और पुर्तगाल के लिए, या स्पेन और पुर्तगाल जिसको डिक्टेट करेगा, यानी कि जहां पर वो जाने देंगे वहां पर वो जाता था। लेकिन ऑब्वियसली कॉलोनीज हटने के बाद फ्री ट्रेड का सिस्टम आ गया। अब वो फ्री थे ट्रेड करने के लिए, इस तरह पुट किया जाए या इस तरह पुट कर सकते हैं कि अन्य यूरोपियन शक्तियां यानी कि ब्रिटेन और फ्रांस अब ट्रेड कर सकते हैं खुले तौर पर, यूएस ट्रेड कर सकता है खुले तौर पर किसके साथ, या यूएस ब्रिटेन फ्रांस जो है वो अब कंट्रोल या मैनिपुलेट कर सकते हैं किसे, जो लैटिन अमेरिकन ट्रेड है उसे, ठीक है। और वो कैसे किया आइए देखते हैं। इंडस्ट्रियल बैकवर्डनेस से, ठीक है। No matter with whom the new Latin American nations were trading, their economies continued to depend on exports. During the colonial era, each country concentrated on one or two products. With advances in technology, however, Latin America's exports grew. The development of steamships and build and the building of railroads, rail, railroads in the 19th century, for example, greatly increased Latin American trade. Toward the end of the century, what century? 19th. The invention of refrigeration helped increase Latin America's export. The sale of beef, fruits and vegetables and other perishable goods soared. देखिए मैंने आपको बोला ही ना, लैटिन अमेरिका को इंडस्ट्रियलाइज होने से रोकने के लिए एक इस तरह का पॉलिटिकल इकोनॉमिक सिस्टम वहां पर होना चाहिए जो कि पूरा का पूरा डिपेंडेंट हो ट्रेडिशनल एक्सपोर्ट पर। यानी कि अभी तक जो लैटिन अमेरिका से एक्सपोर्ट चले आ रहे हैं कॉफी के, पोटैटो के, स्वीट पोटैटो के, ठीक है, कोकोआ प्लांट के, तो जो ऑल या फिशेस के, बीफ वगैरह के जो ट्रेडिशनल एक्सपोर्ट चला आ रहा है साउथ अमेरिका से, वो चलता रहे, ठीक है। अगर वो चलता रहेगा तो उनको इंडस्ट्रियलाइज करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। और इसमें एक बूम दिया किसने, जब रेफ्रिजरेशन का इन्वेंशन हो गया, यानी कि अब पूरा का पूरा अटलांटिक आपको सर्दी में क्रॉस करने की जरूरत नहीं है, आप भरी गर्मी में भी ट्रॉपिकल रीजन से क्रॉस कर सकते हैं सब्जी और मीट को लेकर, वो खराब नहीं होगा।
यानी कि एक जिंदा जानवर को ले जाने से अच्छा, पहले जिंदा जानवर ले जाए जाते थे, जिंदा जानवर से जिंदा जानवर को ले जाने से अच्छा अगर आप उसे काट कर और उसमें से जितना मीट बिकता है उस मीट को अगर आप रेफ्रिजरेट करके ले जाएंगे तो आपको ज़्यादा एफिशिएंट पड़ेगा ना ऑब्वियसली। सो रेफ्रिजरेशन की वजह से तो बूम आया ही, लेकिन वो रेफ्रिजरेशन की टेक्नोलॉजी भी किसने प्रोवाइड करी? ऑब्वियसली यूएस और यूरोप ने। ठीक है, तो ये मैंने आपको पूरा का पूरा इंडस्ट्रियल बैकवर्डनेस क्यों आई, कैसे आई, ये तो मैंने आपको पहले ऑलरेडी समझा दिया। आगे बढ़ते हैं। Now but foreign nations benefited far more from the increase rate than Latin America did. In exchange for their exports, Latin America's imported European and North American manufactured goods. They therefore had little reason to develop their own manufacturing industries, and as long as Latin America remained unindustrialized, it could not play a leading role in the world stage. ये स्टेटमेंट से हमें क्लियर होता है कि industrialized nation played a key role on the world stage after 1885। 1885 ना कहकर अगर कहा जाए 1850 के बाद, यानी मिड नाइनटीन सेंचुरी के बाद जो जो कंट्रियां इंडस्ट्रियलाइज हो गई 1914 से पहले पहले, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से पहले पहले, वही आज भी ग्लोबली डोमिनेटिंग प्रोड्यूसिंग कंट्रीज के रूप में एस्टेब्लिश्ड हैं। या इस तरह कहा जाए कि वहां वहीं से ही सारी कंपनियां ओरिजिनेट कर रही हैं। मान लीजिए अब इंडिया में कितने कार मैन्युफैक्चरर्स हैं, कार की अगर बात करें स्पेसिफिकली, तो महिंद्रा, टाटा, उसके अलावा मारुति, और भी बहुत सारे हैं जो स्पेयर पार्ट्स वगैरह बनाते हैं या मतलब पुराने पद्मिनी प्रीमियर वगैरह रहे हैं वो पहले के, ठीक है, लेकिन कम है ना, उंगलियों पे गिन सकते हैं आप, इतने हैं केवल। लेकिन जर्मनी में जाएंगे आप, अगर फॉक्सवैगन ग्रुप को देखते हैं तो उसी के अंडर 15-20 हैं जर्मनी, जर्मनी में ही। ब्रिटेन में कई सारे कार मैन्युफैक्चरर्स हैं, ये केवल कार मैन्युफैक्चरिंग की बात कर रहा हूँ। यूएस में दुनिया भर की कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं, जापान के पास दुनिया भर की कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं, इटली के पास प्रेजेंट डे में सबसे ज़्यादा एग्जॉटिक गाड़ियां जो बनाने वाली कंपनीज हैं वो इटली से निकलती हैं। ठीक है, इटली से लैम्बोर्गिनी, फरारी ये इटली से निकल रही हैं। सो ये एक मियर कोइंसिडेंस नहीं है, इन लोगों ने अपने आप को इंडस्ट्रियलाइज कर लिया। ये 1850 से लेकर 1910 के बीच का जो ब्रैकेट है ना, 60 सालों का, इसके बीच में इन्होंने जल्दी से जल्दी अपने आप को इंडस्ट्रियलाइज कर लिया। और जिन्होंने जल्दी से जल्दी अपने आप को इंडस्ट्रियलाइज कर लिया वो आज जो है वो पूरी दुनिया में ग्लोबली इकॉनमी को डिक्टेट कर रहे हैं, करने की क्षमता में है, कैपेसिटी में है। यानी मान लीजिए कि अगर कोई, कोई भी टेक्नोलॉजी डेवलप हो रही है, अब हमारा ये सवाल बनता है कि भारत से कोई टेक्नोलॉजी डेवलप क्यों नहीं हो रही, भारत से कोई इस तरह की टेक्नोलॉजी डेवलप क्यों नहीं हो रही, क्योंकि भारत में इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं आया उस लेवल का।
भारत में जो इंडस्ट्रियलाइजेशन आया वो भारत की समस्याओं को दूर करने के लिए, यानी कि भारत की गरीबी, भारत की भुखमरी को दूर करने के लिए, उस तरह की चीजें, इनोवेशन या प्लेजर। आज भी भारत में प्लेजर वाली जो है वो भावना नहीं है हमारे अंदर, राइट। यानी कि प्लेजर को लेकर कोई नया इन्वेंशन करना, ऐसा ये भावना नहीं है। मान लीजिए जो फास्ट ड्राइविंग या थ्रिल ड्राइविंग जो है वो एक प्लेजर है, राइट। अब उसके लिए भारत का कोई मैन्युफैक्चरर नहीं बना रहा है। टाटा ने जैगुआर ऑब्वियसली खरीदी है, लेकिन भारत, भारत की कोई, मतलब भारत के लिए कोई ऐसी एग्जॉटिक गाड़ी नहीं बनी है। इनफैक्ट सड़कें ही नहीं है भारत में ऐसी, ठीक है। वैसे डीसी अवंती ने काम किया है, लेकिन कहाँ कामयाब हो सकी, ठीक है। पॉइंट मेरा ये है कि भारत में जो इंडस्ट्रियलाइजेशन आया वो यूटिलिटेरियन आया। भारत में इंडस्ट्रियलाइजेशन उस लेवल का नहीं आया जो कि जर्मनी, इटली, ब्रिटेन से शुरू होते हुए फ्रांस, स्पेन, पुर्तगाल में फैला। उसके बाद रशिया और जापान ने भी फॉलो किया उसको, ठीक है। और उसी तरीके का यूटिलिटेरियन से लेकर उसी लेवल का इंडस्ट्रियलाइजेशन जो कि जर्मनी, इटली, रशिया में आया, वो इंडस्ट्रियलाइजेशन चाइना लेकर आया अपने कंट्री में, ठीक है। इसीलिए चाइना इंटिमिडेट करता है यूएस को, इसलिए चाइना सबको इंटिमिडेट करता है, ठीक है। सब इंटिमिडेट होते हैं चाइना से। नेक्स्ट देखते हैं outside investment and interference. Outside investment और इंटरफेरेंस क्या रही, ठीक है। Furthermore, Latin American countries use little of their export income to build road, schools और हॉस्पिटल्स। अब देखिए, आपको अपने आप को इंडस्ट्रियलाइज करने के लिए क्या चाहिए? आपको कम्युनिकेशन चाहिए, आपको टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजीज तो खैर चाहिए ही, लेकिन आपको कम्युनिकेशन सिस्टम चाहिए प्रॉपर, आपको ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम चाहिए प्रॉपर, और आपके पास एक एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन तो होना ही चाहिए, ठीक है। तो पॉलिटिकली तो यूएस और ब्रिटेन ने मिलकर क्रिपल करा हुआ है लैटिन अमेरिका को, ठीक है। और पॉलिटिकली और इकोनॉमिकली इतना क्रिपल किया हुआ है कि वहां के जो मर्चेंट्स हैं या वहां की जो सरकारें हैं, जितना भी उन्हें मुनाफा मिल रहा है अपने एक्सपोर्ट से, अपने ट्रेडिशनल एक्सपोर्ट से, जितना भी उन्हें मुनाफा मिल रहा है, उस मुनाफे को वो यूज कर रहे हैं उसी ट्रेडिशनल एक्सपोर्ट को रिजेनुवेट रखने में, क्योंकि ऐसा सिस्टम बना के रखा हुआ है यूएस ने कि वो ट्रेडिशनल सिस्टम जो है वो हमेशा खत-, वो ट्रेडिशनल एक्सपोर्ट का जो पूरा सिस्टम है वो लैटिन अमेरिका में हमेशा खतरे में रहे, ताकि वहां के जो मर्चेंट्स हैं वो उसी को ही बचाने के चक्कर में रह जाएं, डेवलपमेंट की तरफ ध्यान ही ना दे सके। तो अगर आप ट्रांसपोर्टेशन को, कम्युनिकेशन को, एजुकेशन को, हेल्थ केयर को, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर अगर आप नहीं डेवलप करेंगे इन सारे स्फीयर्स का, तो आप अपने आप को इंडस्ट्रियलाइज नहीं कर सकते हैं। ये पूरा का पूरा एक साइकिल है और वो चलता रहा, ठीक है। So furthermore Latin American countries use little of their export income to build road, schools और हॉस्पिटल्स।
ठीक है। Nor did they fund programs that would help them to be self-sufficient. Instead, they often borrowed money at high interest rates to develop facilities for their export industries. Export industries, अब देखिए, एक्सपोर्ट इंडस्ट्रीज को इतना बूम दिया गया कि सभी बिजनेसमैन लैटिन अमेरिका के यही सोच रहे थे कि हम एक्सपोर्ट में ही काम करें, इंपोर्ट एक्सपोर्ट में ही काम करते हुए आपको बड़े बिजनेसमैन नजर आएँगे आज भी लैटिन अमेरिका के, ठीक है। सो, अगर किसी व्यक्ति को, महत्वाकांक्षी व्यक्ति को इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बिजनेस में उतरना है तो उसके पास पैसा नहीं है, कैपिटल चाहिए, तो पनामा वाला रीजन जो है वो सेंट्रल अमेरिका वाला रीजन है, वहां पर बहुत लोग जो है वो फर्जी में उधार देने को तैयार हैं। लेकिन वो फर्जी उधार तो दे देते हैं, मतलब लोन तो दे देते हैं, लेकिन उस लोन को रिकवर करने के लिए पीछे बैठा है यूएस, और उस लोन को यूएस किस शर्त पे देता है कि आपको ये पोर्ट अपना, ये जो भी मान लीजिए आप एक स्टोरेज फैसिलिटी डेवलप कर रहे हैं जहां से आप पोटैटो को एक्सपोर्ट करेंगे, तो वो स्टोरेज फैसिलिटी गिरवी है। अगर आप अगले पाँच दस सालों में लोन नहीं चुका सके तो स्टोरेज फैसिलिटी, इस पर्टिकुलर स्टोरेज फैसिलिटी को ये बैंक नीलाम कर देगा और खरीदने के लिए बिड कौन लगाएंगे? यूएस के मर्चेंट्स। यूएस के मर्चेंट्स खरीदने के लिए बिड लगाएंगे, लेकिन यूएस के मर्चेंट्स खुद वहां पर आकर बैठेंगे नहीं। उनके हेड ऑफिस होंगे न्यूयॉर्क में, ठीक है, उनके हेड ऑफिस होंगे शिकागो में, और वहां पर जो है वो उन्हीं के बंदों को सीईओ बनाकर बिठा देंगे, वो उन्हीं के बंदों को मैनेजर मैनेजमेंट में बिठा देंगे, और मुनाफा जो है वो उनके पास जाएगा, शिकागो जाएगा, न्यूयॉर्क जाएगा मुनाफा। इस तरह काम करती है इकॉनमी। कुछ एक हल्का सा ग्लिम्स देने की कोशिश करी मैंने आपको, ठीक है। So the Latin American countries often were unable to pay back their loans. In response, foreign lenders either threatened to collect the debt by force or to take over the facility it had funded. Foreigners thus gained control to many industries in Latin America, thus began a new age of economic colonization. This is the new age of economic colonization कि धीरे-धीरे उधार में फंसाओ, उनसे उनकी फैसिलिटीज छीन लो, और फिर खुद बैठे यूएस में, खुद बैठे लंदन में, लेकिन मुनाफा आता रहेगा। सो क्या ये एक तरह की कॉलोनाइजेशन ही नहीं है? कॉलोनाइजेशन की डेफिनेशन क्या थी कि जो कॉलोनी है वो मदर कंट्री को मुनाफा प्रोवाइड करती रहेगी, ठीक है। और इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन में क्या हो रहा है कि आपने उसको डेप्ट में फंसाया, उसको एक्वायर किया दूसरे की प्रॉपर्टी को, ठीक है, और फिर आप बैठे हैं यूएस में, लंदन में, और आपके पास मुनाफा आया जा रहा है, आपने वहां पर मैनेजमेंट जो है वो भेज रखी है, ठीक है। भारत से सीईओ बनाकर भेजा हुआ है किसी को, चाइना से सीईओ जा रहे हैं, ठीक है, भारत से, भारत की यूनिवर्सिटीज़ में, भारत के कॉलेजेस में बड़ी-बड़ी जो है वो लंदन यूएस की कंपनियां आ रही हैं प्लेसमेंट देने की, आपको हम प्लेसमेंट देंगे, क्या जॉब है आपकी, मैनेजिंग की जॉब है लैटिन अमेरिका में, साउथ अमेरिका में, इस पर्टिकुलर फैसिलिटी को आपको सुपरिंटेंड करना है, ये करना है, वो करना है, ठीक है, ये सारी चीज़ें। So this is how it is working, इस तरह काम कर रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं united states और लैटिन अमेरिका में। अब United States and Latin America में देखते हैं। अब united states की तरफ से ये तो अभी तक तो हमने कारण देखे कि क्या ऐसे कारण थे जिन कारणों की वजह से लैटिन अमेरिका यूएस के चक्करों में फंस गया। किस, किन चक्करों में? इकोनॉमिक कॉलोनाइजेशन का जो पूरा इंटेंट है यूएस का, उसमें कैसे फंसा। तो लैटिन अमेरिका की तरफ से क्या कारण है, अब हमें समझना है कि यूएस ने अपनी तरफ से क्या पॉलिसीज अपनाई एक्टिवली जिससे उन्होंने इकोनॉमिकली कॉलोनाइज किया है, not just Latin America but also Asia, South East Asia में भी, फिलीपींस वाले रीजन को। ठीक है, नाउ देखिएगा, long before the United States had a real economic interest in Latin America, it was aware that its security dependent on that of its southern neighbours. ठीक है, अब देखिए यूएस भली भांति जानता था कि जो न्यू वर्ल्ड है ना, ये हमने या यूएस की जो सरकार बनी after the American revolution, they knew कि खतरा अभी भी है, ब्रिटेन जो है वो अपने आप को रीइंफोर्स करके हम पे अटैक कर सकता है, स्पेन हम वनरेबल हैं, ऐसा ना हो कि स्पेन की कॉलोनी तो मैक्सिको, न्यू मैक्सिको वाले रीजन में है ही, कैलिफोर्निया वाले रीजन में, वो यूएस को एक्वायर कर सकती है, उनके पास बड़ी इकॉनमी है। ठीक है, इसीलिए यूएस न्यू कि हमें पहले तो अपने आप को जल्दी से जल्दी इंडस्ट्रियलाइज करना है और कोशिश करनी है कि स्पेन और पुर्तगाल, स्पेन और जो साउथ, स्पेन और पुर्तगाल की लैटिन अमेरिका में जो कॉलोनीज हैं वो इंडस्ट्रियलाइज ना हो, पहली चीज़। ठीक है, दूसरी चीज़, they have to make sure कि स्पेन और पुर्तगाल या ब्रिटेन ये सब मिलकर हम पे अटैक ना करें। दैट मीन्स अपनी सुरक्षा के लिए जो पूरा का पूरा न्यू वर्ल्ड है, ठीक है, न्यू वर्ल्ड ही कहा गया ना उसको, अमेरिका को, नॉर्थ सेंट्रल और साउथ को, ठीक है, पूरे के पूरे न्यू वर्ल्ड को पॉलिटिकली और इकोनॉमिकली अपने कंट्रोल में लाना बहुत ज़रूरी था यूएस के लिए। ये उन्होंने बहाना दिया बेसिकली, लेकिन कहीं ना कहीं इसमें सच्चाई भी है कि अगर उनको सस्टेन करना है यूएस को एज अ नेशन, तो उनको पूरे अमेरिकाज को अपने पॉलिटिकल और नॉट जस्ट पॉलिटिकल लेकिन इकोनॉमिक कंट्रोल में एटलीस्ट लाना ही पड़ेगा, ताकि थ्रेट ना बन जाए वो उनके लिए। ठीक है, तो उसके लिए सबसे पहली जो चीज़ उन्होंने अपनाई वो था द मनरो डॉक्ट्रिन। देखिए मनरो डॉक्ट्रिन क्या है। Most of the Latin American colonies had gained their independence by the early 1800s. तो हमने देखा स्टार्टिंग विद हयाती इन 1804 लाइन से, ठीक है, हयाती, हयाती के बाद सदर्न जो लैटिन अमेरिका है, ब्राजील, अर्जेंटीना, पेरू, ठीक है, ये लाइन से एक एक करके सारे आजाद हुए। तो मैंने जो आपको मैप दिखाया उसमें से डेट्स आप नोट कर लीजिएगा। खैर, but their position was not secure. Many Latin Americans feared that European countries would try to reconquer the new republics. The United States, a young nation itself, feared this too. In 1823, therefore, President James Monroe issued what came to be called as Monroe Doctrine. ठीक है, मनरो डॉक्ट्रिन वैसे 1850s के बाद जो है वो नाम पड़ा उसका, लेकिन, अ, जो जेम्स मनरो है उन्होंने कांग्रेस को जो है वो, अ, मतलब संबोधित करते हुए, एड्रेस करते हुए बोला कि साउथ अमेरिकन कॉलोनी से जो स्पेनियार्ड्स और पोर्तुगीज गए हैं, ऐसा ना हो कि ब्रिटिश और फ्रेंच उनको एक्वायर कर ले, क्योंकि गुयाना वाले रीजन में अभी भी ब्रिटिश और फ्रेंच बैठे हैं, ठीक है। सो अगर उन्होंने साउथ अमेरिका को कॉलोनाइज कर लिया तो फिर वो हमें वापस फिर से हमें वो कॉलोनाइज कर लेंगे। So there is a threat, threat तो है हमारे ऊपर, सो इसके लिए हमें कुछ ना कुछ करना चाहिए। तो उन्होंने मनरो डॉक्ट्रिन जो है वो दी। तो देखते हैं मनरो डॉक्ट्रिन में क्या कहा उन्होंने। This document stated that American continents are henceforth not to be considered as subjects for future colonization by European powers. ठीक है, मनरो ने क्या कहा कि अमेरिकन जितने भी रीजन हैं, चाहे वो कनाडा, खैर कनाडा तो बाद में आज़ाद हुआ लेकिन कनाडा यूएस के पास ही था और डेनमार्क के पास था ग्रीनलैंड, राइट, लेकिन दक्षिण अमेरिका, लैटिन अमेरिका, यूएस, इस सारे रीजन को फिर से यूरोपियन शक्तियां कॉलोनाइज नहीं करेंगी। ठीक है, अब किस किस यूरोपियन शक्ति से खतरा है? सबसे पहले तो स्पेन और पुर्तगाल से, क्योंकि उनसे छीना है आपने, और उसके अलावा फ्रांस से। तो यूएस का साथ अब ब्रिटेन ने देना शुरू किया। यूएस और ब्रिटेन की एक सहमति बनी कि स्पेन और पुर्तगाल ने बहुत, मतलब कई सौ एकड़ों साल इन्होंने जो है वो लैटिन अमेरिका को, लैटिन अमेरिका के रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट किया है, अब हमारी बारी है। तो यूएस और ब्रिटेन जो कि आपस में लड़ रहे थे, राइट, क्योंकि ब्रिटेन से लड़कर ही तो यूएस आज़ाद हुआ ना। यूएस और ब्रिटेन ने आपस में जो है वो हाथ मिला लिए, किसके, किस, मतलब केस पे, कि लैटिन अमेरिका पे किस तरह वो इकोनॉमिकल कॉलोनाइजेशन एस्टेब्लिश करेंगे। ठीक है, Britain was Latin America's largest trading partner. It agreed to back the Monroe Doctrine in order to keep the European powers from further colonising with its powerful navy. Britain ने कहा यूएस को, प्रेसिडेंट मनरो को, कि हम अपनी सेना लगाते हैं अटलांटिक में और हम स्पेन, पुर्तगाल, जर्मनी, इटली किसी को भी कॉलोनाइज नहीं करने देंगे। वैसे जर्मनी और इटली बाद में बने, लेकिन स्पेन, पुर्तगाल, फ्रांस को नहीं करने देंगे कॉलोनाइज। ठीक है, तो इस बात पर यूएस ने भी सहमति जता दी। तो दोनों की सहमति बन गई, किस किस की? ब्रिटेन और यूएस की। ठीक है, until 1898 though the United States still did little to enforce the Monroe Doctrine, Cuba provided a real testing ground. ठीक है, मनरो डॉक्ट्रिन कब यूज करी, करी जानी थी? जब कोई यूरोपियन शक्ति कॉलोनाइज करने की, रिकॉन्कर करने की कोशिश करे अमेरिकन रीजन को। So Cuba was a colony of Spain, और क्यूबा पे जब स्पेन ने अपना क्लेम फिर से किया तब मनरो डॉक्ट्रिन को यूज करने का बहाना मिल गया किसे? ब्रिटे, यूएस को। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट हमारा, Cuba declares independence. Now Cuba was, Cuba was one of Spain's last colonies in the Americas. ठीक है, In 1868 Cuba declared its independence and fought a 10 year war against Spain. देखिए, जो यूएस ने एग्जाम्पल सेट किया था ना डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस से, कि पहले डिक्लेयर कर दो आप इंडिपेंडेंट हो, फिर लड़ झगड़ लो कई साल और अल्टीमेटली आज़ादी मिली जाएगी। यही सेम चीज़ नेहरू जी ने, बताएँगे आप मुझे कांग्रेस के किस सेशन में करा था, जब उन्होंने आज़ादी घोषित कर दी थी और फिर पहली बार रिपब्लिक डे कहाँ मनाया गया था, किस तारीख को मनाया गया था, ठीक है, क्या वो तारीख नज़दीक है या नहीं है। खैर, सो वही चीज़ हुई क्यूबा में भी। In 1868 Cuba declared its independence and fought a 10 year war against Spain. In 1878 with the islands in ruins the Cubans gave up their fight. ठीक है, क्यूबन्स 1878 में हार मान ली उन्होंने, ठीक है, मैक्सिमम क्यूबन्स ने हार मान ली, but some Cubans continue to seek independence. In 1895 Jose Marte, ठीक है, जोजे मार्टी नहीं पढ़ेंगे इसको, वैसे पढ़ सकते हैं आप जोजे मार्टी, लेकिन ठीक है स्पानियल में से होजे मार्टे पढ़ते हैं। A writer who had been exiled return to fight for, for Cuban independence. और क्यूबा पढ़ते हैं क्यूबा को, क्यूबा इंग्लिश में पढ़ते हैं और क्यूबा आप स्पेनियम मतलब स्पेनिश में पढ़ेंगे। Marti was killed early in the war but Cubans battled on, so he was K I A. K I A का मतलब होता है किल्ड इन एक्शन, ठीक है। तो आपने, आपको कई बार मतलब अगर आप पढ़ रहे हैं किसी युद्ध के बारे में तो किसी व्यक्ति के नाम के साथ में एक छोटा सा क्रॉस लगा हुआ दिखता है नाम के आखिरी में, तो उसका मतलब होता है कि वो व्यक्ति के आई ए हुआ है, यानी कि he was killed in action. तो K I A word phrase, K I A acronyms जो है वो यूज किए जाते हैं वहां पे। खैर, सो मार्टी नाम का होजे मार्टी आए लड़ने के लिए, ठीक है, अ, पढ़े लिखे व्यक्ति थे, मार दिया गया इनको, ठीक है। By the time the United States had developed sub-, uh, substantial business holdings in Cuba, therefore it had an economic stake in the fate of the country. In addition, the Spanish had forced many Cuban civilians into concentration camps. Americas objected to the Spanish brutality. In 1898, the United States joined the Cuban War of Independence. देखिए पूरा खेल समझाता हूं क्या हुआ। क्यूबा जब तक आजाद नहीं था तब तक स्पेन के कंट्रोल में था, जब तक स्पेन के कंट्रोल में है तब तक अमेरिकन इंटरेस्ट वहां पर एस्टेब्लिश नहीं हो सकता, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे इंडस्ट्रियलाइजेशन america में भी आ रहा है, 1850 में मैंने बोला ना, धीरे धीरे america एक्सपेंड करने की कोशिश कर रहे हैं। तो क्यूबा में अपने जो है वो अपनी सारी इकोनॉमिक पॉलिटिकल या जो भी उनकी पॉलिसीज हैं ब्रिटेन की, वो यूज करते हुए उन्होंने धीरे धीरे मर्चेंट्स जो है वो अपने बिठाने शुरू कर दिए क्यूबा में। एक समय इतना आ गया कि क्यूबा में काफी ज्यादा जो है वो इकोनॉमिक इंटरेस्ट अड़ा हुआ है यूएस का। सो अब उस इकोनॉमिक इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के चक्कर में यूएस को अपने ट्रूप्स भेजने ही पड़ेंगे। देख रहे हैं कितना कन्वीनियंट है, ठीक है। सो इतिहास में एक बात ध्यान रखिएगा, अगर आपको कोई चीज़ बहुत कन्वीनियंटली होती हुई नजर आए ना, तो सोचिए, समझ जाइएगा कि, या सवाल ज़रूर उठाइएगा कि ये इतनी कन्वीनियंस से कैसे हो रहा है, क्या पिछले मतलब पीछे छुपे हुए पॉलिटिकल एस्पायरेशंस क्या हो सकते हैं, क्या ये एक स्ट्रेटजी है या नहीं है, ठीक है। भोले बनकर मत बैठिए कि जो हो रहा है, जो इतिहास में डॉक्यूमेंट हुआ है ऐसा ही हुआ है। ध्यान रखिए, मैंने हमेशा बार बार आपको बोला है कि देखिए, एक बहुत अच्छी बात एक स्टूडेंट में कमेंट पढ़ रहा था, उसमें बोली थी कि सर मैं आपकी बात से सहमत नहीं हूँ, मतलब हर केस में मैं आपकी बात से सहमत नहीं होता, लेकिन मैं आपकी वीडियो ज़रूर देख रहा हूँ। तो यही तो मैंने बोला ना, this is the beauty of teaching humanities, कि मेरे जो पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं वो आपके पॉइंट ऑफ व्यू से ऑब्वियसली अलग हो सकते हैं, ठीक है। और मैं यही तो कहता हूँ ना कि मैं जो आपको बोलता हूँ आप उस चीज़ को चैलेंज कीजिए। अगर आप चैलेंज करेंगे तो आप सोचना शुरू कर रहे हैं ना, समझ रहे हैं। मेरा मेन मुद्दा तो यही है ना कि आपके दिमाग में जागृति पैदा करूं, इसीलिए मैं कई बार ऐसी बातें बोलता हूं जो आपको चुभ जाएं, ठीक है, कॉग्निटिव डिसोनेंस दे, ताकि आप उस मामले में सोचना शुरू करें। हो सकता है कि कोई पॉइंट मेरा गलत हो आपके पर्सपेक्टिव से, हो सकता है आपका पर्सपेक्टिव मेरे पर्सपेक्टिव से गलत हो, है ना। पर्सपेक्टिव का मतलब ये होता है ना कि आपकी समझ किसी मुद्दे को लेकर कुछ और है, मेरी कुछ और है। तो यही तो ह्यूमैनिटीज़ की ब्यूटी है ना कि we can not be certain ना, हम सर्टेन नहीं हो सकते। It is always developing, it is not a physical science कि धरती के ऊपर ग्रेविटी वैसे बदलती रहती है, लेकिन मतलब आप कांस्टेंट रख सकते हैं कई जगहों पर, ठीक है। फिजिकल क्वांटिटीज चेंज नहीं होती हैं गिवन द आइडियल कंडीशंस, लेकिन ह्यूमैनिटीज़ के कॉन्सेप्ट्स तो बदल सकते हैं, ठीक है। तो ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी उस स्टूडेंट की। खैर आगे बढ़ते हैं। सो दैट मीन्स आपने सोचना शुरू कर दिया है। सो यहाँ पर क्यूबा की इंडिपेंडेंस का जो डिक्लेरेशन है हमने देखा, उन्होंने इंडिपेंडेंस डिक्लेयर करी, दस साल लड़े, थक गए, ठीक है। फिर उसके बाद इतने ही इसी बीच जो है वो यूएस का इकोनॉमिक इंटरेस्ट वहां पर डेवलप हो गया। फिर वहां जो स्पेनिश जनरल है उन्होंने क्यूबन पॉपुलेशन को कंसंट्रेशन कैंप्स में डालना शुरू करा। कंसंट्रेशन कैंप्स का मतलब होता है एक बड़ी पब्लिक जेल, आप कह सकते हैं एक पब्लिक जेल है जिसमें सेल्स वगैरह नहीं है, आप भर देते हैं भीड़ उसमें। सो, अगर मान लीजिए अगर आप इंसान को कंसंट्रेट कर देंगे किसी एक जगह पे तो क्राइम तो ऑब्वियसली बढ़ेगा, दोनों अथॉरिटी का क्राइम भी और उस मॉब का, उस भीड़ का क्राइम भी। सो बेसिकली धीरे धीरे वहां पर लोगों को भुखमरी से मारा गया, लोगों पे, लोगों को प्रताड़ित किया गया, हर तरह की एट्रोसिटीज उन्हें दी गई। और इस चीज़ को यूएस की, ब्रिटेन की मीडिया ने बहुत बढ़ा चढ़ा के डॉक्यूमेंट किया और यूएस की जनता को बताया गया कि देखो वहां पर इतनी एट्रोसिटीज है और हम तो फ्रीडम बांटते हैं, तो हम क्यों बैठे हैं, स्टेशन करते हैं अपने ट्रूप्स। यूएस की सेनेटर्स ने बोला कि करो, जनता ने सेनेटर्स को बोला कि करो, अखबार में छपा है। तो ये यहाँ पर ना क्यूबन जो पूरी वॉर है या जो इसके बाद आ, क्या बोलते हैं स्पेनिश की america के america और स्पेनिश की जो वॉर चलेगी अब इसके बाद, इसमें एक बात जो है वो डॉक्यूमेंट की गई कि जो प्रेस है, यहाँ पर पहली बार बहुत बड़े लेवल पर प्रेस किस तरह मास पॉपुलेशन को मैनिपुलेट करता है, इसका एग्जाम्पल नजर आया हमें कि भले ही कंसंट्रेशन कैंप में बहुत सारी जातियां की जा रही हों और भले ही उन कंसंट्रेशन कैंप से निकलने वाले फायदे को उठाने, मतलब वहां से जो फायदा निकल रहा है या जो स्पेनिश इंपीरियलिस्टिक कंट्रोल है क्यूबा पे, उससे जो फायदा यूएस को भी भले ही हो रहा है, लेकिन इस सारे मुद्दे का पॉलिटिकली यूज किया गया यूएस की जनता को मैनिपुलेट करने के लिए और एक उनके अंदर एक रिजेंटमेंट इकट्ठा करने के लिए, ताकि बहाना मिल जाए अपनी सेना को जो है वो स्टेशन करने। क्योंकि अगर मान लीजिए अगर, अ, यूएस का प्रेसिडेंट बगैर किसी कारण के सैनिकों को भेजता है कहीं, तो जनता तो ये बोलेगी ना आप हमारे बच्चों को क्यों मरवा रहे हैं, तो आपको कोई ठोस पॉलिटिकल कारण देना पड़ेगा। आपको क्यों लगता है कश्मीर का मुद्दा क्यों है, समझ रहे हैं? खैर, सो वैसा ही वहां पर क्यूबा का मुद्दा था, स्टेशन करना था वहां, क्यूबा से स्पेनियार्ड्स को हटाना था और अपना इकोनॉमिक इंटरेस्ट एस्टेब्लिश करना था। सेना भेज दी उन्होंने, ठीक है। सो 1898 में United States joined Cuban war of independence. Next देखिए, this conflict which came to be known as Spanish American war lasted about 4 months. देखिए ये जो क्यूबन इंडिपेंडेंस का जो है ना पूरा, अ, जो क्यूबन इंडिपेंडेंस वॉर है, ये 3 फेज में चली। सबसे पहला 10 ईयर वॉर, फिर अ लिटिल वॉर और तीसरा जो है वो Spanish American war. Spanish American war कई जगह पर 3 महीने, कई जगह पर 4 महीने लिखा है, तो 4 महीने आप आइडियली मान सकते हैं, ठीक है। Years of fighting had exhausted the Spanish soldiers and they gave up easily. Spanish soldiers 1858 से लड़ रहे हैं, उससे पहले से भी इनफैक्ट, तो उन्होंने चुपचाप सरेंडर कर दिया। क्यों? क्योंकि देखिए कारण ये दिया गया कि दे वर फेड अप, लेकिन कारण ये भी था कि स्पेन के पास उतनी मिलिट्री अथॉरिटी या शक्ति नहीं थी कैरेबियन में जितनी ऑब्वियसली यूएस के पास थी। यूएस पड़ोसी था, ठीक है, कैरेबियन का। तो स्पेनिश जो सैनिक हैं उन्होंने तुरंत सरेंडर कर दिया। 1901, ठीक है, 1901 में Cuba became an independent nation at least in name, but the Cubans resented US intervention. The military government the United States had installed and its prevailing preventing Cuba from becoming, becoming truly independent. Cuba आज़ाद तो हुआ, लेकिन आज़ाद होते ही क्यूबा पर मिलिट्री गवर्नमेंट जो है वो यूएस के सपोर्ट से एस्टेब्लिश हो गई, ठीक है। जो वेनेजुएला में हुआ, जो बोलीविया में हुआ, जो कोलंबिया में हुआ, वही क्यूबा में भी हुआ। किसकी मदद से? अंकल सैम की मदद से, ठीक है। अंकल सैम कौन है आगे विश्व युद्ध में समझाऊंगा, ठीक है, और वियतनाम वॉर वगैरह में सब में समझाऊंगा अंकल सैम कौन है।
तो अंकल सैम ने सबको बोला कि आपको जो है वो सेना में भर्ती होना है, और अंकल सैम ने सबको जो है वो सेना में भर्ती कराया, क्यूबा में इंडिपेंडेंस दिलाई, डिक्टेटर एस्टेब्लिश कर दिया। अब क्यूबा की जनता कह रही थी हमें तो रिपब्लिक चाहिए, हमें इंडस्ट्रियलाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन लेके आना है, हमें प्रोडक्शन बढ़ानी है, हमें एक्सपोर्ट बढ़ाना है, इंपोर्ट घटाना है, हमें ट्रेडिशनल जितना भी चला आ रहा है कॉलोनियल एक्सपोर्ट इसको ख़त्म करना है। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हो सका, ठीक है। But the Cubans resented US intervention, the military government the United States had installed, and it's preventing Cuba from becoming a truly independent. Now, the split that began to develop between the United States and Cuba continues to keep these close neighbors miles apart a century later. देखिए, ये जो क्यूबा की जनता में रिजेंटमेंट है यूएस के खिलाफ, इसका यूज यूएसएसआर ने कोल्ड वॉर के दौरान किया। यही पॉइंट को ध्यान रखिएगा, क्यूबा की रेवोल्यूशन को कोल्ड वॉर में फिर से एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। Now, after its defeat in the Spanish-American War, Spain returned over, uh, Spain turned over the administration of Cuba to US. ये तो हमने समझ लिया। US, however, did not annex Cuba because of the restrictions imposed in the Taylor Agreement. However, Puerto Rico, Guam, and Philippines became US territories. Having become the dominant imperial power in Latin America, the United States next set its sights on Panama. देखिए, जो टेलर एग्रीमेंट है ना, 1898-99 में हुआ, ठीक है। टेलर एग्रीमेंट में ये बात कहा, ये बात लिखी गई थी कि यूएस जो है वो क्यूबा में मिलिट्री इंटरफेरेंस तो कर रहा है, लेकिन क्यूबा को एनेक्स नहीं करेगा। लेकिन टेलर एग्रीमेंट की इस टेक्निकलिटी का यूज करते हुए उन्होंने क्यूबा को तो एनेक्स नहीं किया, लेकिन पैसिफिक ओशियन के बीचों बीच जो कॉलोनी थी स्पेन की उसको कर दिया, और फिलीपींस में जो स्पेन की कॉलोनी थी उसको अपने कंट्रोल में ले लिया किसने, यूएस ने, ठीक है। पुर्तोरिको और पुर्तोरिको को अपने कंट्रोल में लिया। सो पुर्तोरिको, गुआम जो है वो पैसिफिक ओशियन के बीच में एक, अ, क्या बोल, आप बोल सकते हैं कि एक आइलैंड है जिसको कॉलोनाइज किया किसने, यूएस ने। और फिर Philippines in South East Asia is, uh, was Spanish colony, उसको कॉलोनाइज किया किसने, यूएस ने, ठीक है। अब देखिए क्यूबा यानी कि जो कैरेबियन है, करेबिया में, कैरेबियन रीजन में आज़ादी बांट दी, डेमोक्रेसी एस्टेब्लिश कर दी। डेमोक्रेसी तो नहीं लेकिन आज़ादी, फ्रीडम दे दी उन्हें, ठीक है। अब ये कभी नहीं बोलता, अ, ब्रिटेन बहुत कम बोलता है कि हम डेमोक्रेसी लेकर आएंगे, डेमोक्रेसी के प्रोटेक्टर हैं। तो कई जगहों पर फिर लेटर पीरियड्स में और खासकर ट्वेंटी सेंचुरी में एंटर करने के बाद तो डेमोक्रेसी के प्रोटेक्टर बने वो, या लेट, अ, ट्वेंटी सेंचुरी में, ट्वेंटी सेंचुरी के लास्ट, लास्ट कुछ सालों में। लेकिन सबसे पहले उनका नोशन रहा कि हमें आज़ादी दिलानी है। आज़ादी दिला के पहले डिक्टेटरशिप एस्टेब्लिश करते थे वो, फिर वो आज़ादी दिलवा के उन्होंने एस्टेब्लिश करनी शुरू करी डेमोक्रेटिक सरकारें, सूडो उन्हीं के कंट्रोल में रहने वाली डेमोक्रेटिक सरकारें। मैं आपको बताऊंगा किस तरह कई अफ्रीकन कंट्रीज में, कई अरेबियन कंट्रीज में america यही काम, सीआईए यही काम करता आ रहा है, ठीक है। खैर, अब उनकी नज़र है पनामा पे, उनका सारा मुद्दा सुलझ रहा है अब, ठीक है। लेकिन एक बहुत बड़ी समस्या ये है कि यूएस को अगर ट्रेड करना है ना साउथ america के साथ, मान लीजिए अगर किसी को बॉस्टन के पोर्ट से अगर वेनेजुएला, नॉट वेनेजुएला लेकिन अर्जेंटीना के पोर्ट्स में ट्रेड करना है तो उसको पूरा का पूरा साउथ america घूम के जाना पड़ेगा। So that means Central America के रीजन से अगर एक कनाल बन जाए ना, अगर एक नहर बन जाए, तो आसानी से अटलांटिक ओशियानिक ट्रेड को पैसिफिक ओशियानिक ट्रेड के साथ जोड़ा जा सकता है। सो यहां पर होड़ शुरू हुई। आइए देखते हैं पनामा कनाल के लिए। So the Panama Canal joins the ocean. पहला पॉइंट देखिएगा, Latin Americas were beginning to regard the United States as the political and economic colossus of the North. अब ये colossus X-Men नहीं है, colossus का मतलब होता है एक जाइंट, एक बहुत दैत्य। किस तरह का दैत्य? Political and economic. Now it was also a huge country geographically. By the 1870s, the, the transcontinental railroad connected its east and west coast. Land travel was long and difficult, and sea travel involved a trip around the tip of South America. This was a journey of about 1300 miles. देखिए, यूएस ने नॉर्थ america के ईस्ट कोस्ट से वेस्ट कोस्ट को कनेक्ट कर लिया, ठीक है, पूरा जीत लिया। अब अगर ईस्ट कोस्ट से वेस्ट कोस्ट तक ट्रेड करना है तो या तो तेरह हजार, या तो ईस्ट कोस्ट से वेस्ट कोस्ट जो पूरी रेलवे एस्टेब्लिश हुई है उसके द्वारा ट्रेड करो, लेकिन जो ईस्ट कोस्ट के जो मर्चेंट्स हैं, वहां पर जो स्टेट्स हैं या उनके जो मर्चेंट्स हैं, वो बीच से जब गुजरते हैं ना तो उनको समस्याएं उनकी बढ़ती जाती है। क्यों? क्योंकि थ्रू आउट हमने history पढ़ा है कि जो ईस्ट कोस्ट है वो यूएस के पास था, बीच वाला हिस्सा फ्रांस के पास और वेस्ट कोस्ट स्पेन के पास। तो कल्चरल डिफरेंस तो है ही, पॉलिटिकल मोटिव भी अलग-अलग हैं सबके। सो दैट मीन्स अगर कोई ईस्ट कोस्ट का व्यक्ति वेस्ट कोस्ट में ट्रेड करना चाहता है और अगर मेनलैंड यूएस से वो ट्रैवल करता हुआ जाए तो उसको बहुत सारी समस्याएं झेलनी पड़ती है। दैट मीन्स अगर ईस्ट कोस्ट के किसी व्यक्ति को वेस्ट कोस्ट के किसी व्यक्ति से ट्रेड करना है तो उनको घूम के ही जाना पड़ेगा साउथ america को पार करके, जो कि एक बहुत लंबी जर्नी है तेरह हजार माइल्स की। दैट मीन्स अब कनाल बनानी पड़ेगी पनामा वाले रीजन से, ठीक है, सेंट्रल america से, ताकि आसानी से बॉस्टन से कैलिफोर्निया ट्रेड हो सके, ठीक है। Now, if a canal could be dug across a narrow section of Central America, the coast to coast journey would be cut in half. The United States had been thinking about such a project since the late 19th century. In 1880s, a French company tried but failed to build a canal across the Panama. ठीक है, 1880s में फ्रेंच कंट्री फेल हो गई। क्यों?
अब ये जो पनामा वाला रीजन है ना, सेंट्रल अमेरिकन जो रीजन है, ये था कोलंबिया के कंट्रोल में, ठीक है। और कोलंबिया जो है वो वहाँ के लोग थे इंटेलिजेंट, क्यों? क्योंकि कोलंबिया की प्रॉक्सिमिटी अगर उनके कंट्रोल में पनामा वाला रीजन है तो वो Pacific as well as Atlantic trade को कंट्रोल में कर सकते हैं, ठीक है। सो कोलंबिया के लोग जो हैं वो, या कोलंबिया के मर्चेंट्स बहुत पुराने समय से ही इन दोनों ट्रेड्स को कंट्रोल में कर रहे थे, इसलिए they were not ready to give up that privilege, ठीक है। लेकिन देखिएगा यहाँ पर क्या हुआ, लास्ट पॉइंट देखिए, despite the French failure Americans remained enthusiastic about the canal. Next point देखिए, and no one was more enthusiastic than President Theodore Roosevelt who led the nation from 1901 to 1909. 1901 से 1909 तक थियोडोर रूजवेल्ट रहे, ठीक है। रूजवेल्ट से पहले कौन अमेरिकन प्रेसिडेंट रहे थे जिनको असैसिनेट कर दिया गया था? मुझे आप उस अमेरिकन प्रेसिडेंट का नाम बताएँगे जिसने ये स्टेटमेंट दी थी कि फिलीपींस को तो हमें करना ही है, उनको तो हमें, उनको हमें क्रिश्चियनिटी देनी है, मॉडर्नाइजेशन देना है, तो कॉलोनाइज करना ही पड़ेगा। उस यूएस प्रेसिडेंट का नाम बताएँगे। मैंने आपको बताया था कि एक अनार्किस्ट द्वारा उसे एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट नहीं, असैसिनेट कर दिया गया था, ठीक है। उसके बाद रूजवेल्ट आई शक्ति में, प्रेसिडेंट बने दो बार, मतलब 1901 से 1909 तक प्रेसिडेंट रहे। उनकी प्रेसिडेंटशिप में उन्होंने पनामा कनाल बनवा दी, ठीक है। कर्नल रहे पहले, वो आर्मी पर्सन थे, काफ़ी एनर्जेटिक थे, ठीक है। खैर उनकी पर्सनैलिटी पर बात नहीं करेंगे अभी। In 1903 Panama was province of Colombia. मैंने बताया ना 1903 में पनामा किसका हिस्सा था? कोलंबिया का। Roosevelt offered that country ten million dollars plus a, plus a yearly payment for the right to build a canal. When the Colombian government demanded more money, the United States responded by encouraging a revolution in Panama. देखिए वही क्लासिक अमेरिकन ट्रिक। तो रूजवेल्ट ने बेसिकली मनरो की जो डॉक्ट्रिन है उसको धीरे-धीरे रिजनरेट करने की कोशिश करी, ठीक है। क्यूबा के समय से वैसे शुरू हो ही गई थी वो। नाउ रूजवेल्ट ने कोलंबियन जो गवर्नमेंट है उसको बोला कि आपको हम दस मिलियन डॉलर देते हैं और फिर ईयरली पेमेंट भी देंगे, आप हमें राइट्स दे दीजिए कि हम पनामा वाले रीजन में कैनाल एस्टेब्लिश कर लें, ठीक है। जो कोलंबियन गवर्नमेंट है उसको पता चल गया। कोलंबियन गवर्नमेंट को भली भांति पता था कि ये तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि कनेक्ट करता है किसे, एटलांटिक ट्रेड को पैसिफिक ट्रेड से। अब यहाँ पर सवाल बनता है कि अगर कोलंबियंस जानते ही थे तो उन्होंने खुद क्यों नहीं बना ली? उन्होंने फ्रेंच को इनवाइट तो किया था लेकिन बना नहीं सके। कैनाल बनाना, मेनलैंड को काट कर समुद्री पानी उसमें भरना एक इंजीनियरिंग मार्वल है पनामा कनाल, ठीक है। स्वेज कनाल भी एक इंजीनियरिंग मार्वल है।
सो ये एक बहुत मुश्किल टास्क था जिसको पूरा करने में बहुत ज़्यादा समय, बहुत हज़ारों लोगों की मौत हुई और बहुत ज़्यादा पैसा लगा। So Colombia did not had that kind of resources, और यूरोप से किसी और को वो बुलाएँ उस तरह के रिसोर्सेज लगाने के लिए तो ब्रिटेन है, और ब्रिटेन तो ये कह रहा है कि ज़मीन देनी पड़ेगी। ब्रिटेन का तो हमेशा से है कि आप ज़मीन दो हमें, हम सारा काम करके, करके देंगे। Colombia was not ready to give up its land, right. So इसीलिए वो नहीं बना सके पनामा कनाल। लेकिन यूएस हैड अदर, अदर तरीके थे यूएस के पास, वो ये कि वहाँ के लोगों में प्रेशर ग्रुप्स को ढूंढो, प्रेशर ग्रुप्स को मोटिवेट करो, प्रेशर ग्रुप्स को हथियार प्रोवाइड करो, रेवोल्यूशन करवाओ, अलग देश एस्टेब्लिश कर लो। ठीक है, वही सेम काम हुआ भी यहाँ पे। ठीक है, When Colombian government demanded more money, the United States responded by encouraging a revolution in Panama. The Panamanians had been trying to break away from Colombia for almost a century. अब देखिए, प्रेशर ग्रुप्स तो हमेशा से अलग होने की डिमांड करते ही हैं, तो इस चीज़ को पॉलिटिकल मुद्दा बनाया गया है। But this was not wrong कि कोलंबिया से अलग वो नहीं होना चाहते थे, डेफिनेटली वो अलग होना चाहते थे, लेकिन इस चीज़ को बड़ा चढ़ा कर बोला गया कि देखो ये लोगों को प्रताड़ित किया जा रहा है, ठीक है, इन लोगों को प्रताड़ित किया जा रहा है, हमें आज़ादी देनी पड़ेगी। और अमेरिकन लोग जिनको बचपन से ही सिखाया जाता है पैट्रियटिज्म के बारे में, उन्होंने कहा कि America फ्रीडम बांटने का एक और मौका है हमारे पास, भेजो हमारे सैनिकों को मरने के लिए। ठीक है, तो वहाँ भेजा गया, हजारों के हिसाब से सैनिक मरे, ठीक है, रेवोल्यूशन हुई और फिर मजदूरों को लगाया गया, हजारों के हिसाब से मजदूर मरे। क्यों? क्योंकि सेंट्रल अमेरिकन रीजन आप ध्यान से देखेंगे इक्वेटर निकलता है यहाँ से, बिल्कुल बीच से निकलता है इक्वेटर, इक्वेटर बीच से निकलता है, दैट मीन्स क्या है ये, ये ट्रॉपिकल रीजन है, ट्रॉपिकल रीजन है, दैट मीन्स ट्रॉपिकल बीमारियाँ होती होंगी जैसे कि malaria, small pox, chicken pox, ठीक है, पॉक्स तो खैर ठंडे इलाके में भी हो जाते हैं, लेकिन मलेरिया, हे फीवर जैसे और ख़ास तौर पर ब्यूबोनिक प्लेग जैसी बीमारियाँ फैलती हैं। सो इनसे निपटने के चक्कर में बहुत खर्चा यूएस का और भी हुआ। आइए देखते हैं आगे। In 1903, with the help of US Navy, they won their country's independence. ठीक है, अपनी कंट्री की इंडिपेंडेंस उन्होंने जीत ली। In gratitude, Panama gave the United States at a 10 mile wide zone to build a canal. In gratitude, ठीक है, ध्यान देंगे। दस, अ, पनामा आजाद हो गया और पनामा ने 10 मील चौड़ा जो है वो रीजन प्रोवाइड कर दिया America को कि इसमें आप कनाल बनाइए, कोई बात नहीं। ठीक है, for next 10 years American engineers battle floods, heat and this, this is carrying insects and disease carrying insects to build massive waterway. ठीक है, तो बीमारियाँ तो वहाँ पर फैली, क्योंकि मच्छर बहुत थे वहाँ पर, और उन मच्छरों से देखते हैं कैसे निपटे वो, लेकिन 10 साल में पनामा कनाल बन गई। नाउ 1903 के बाद 1914 में खुली है ना पनामा कनाल, तो लगभग 10 साल में बन गई। The United States began a campaign to destroy the mosquitoes that carried yellow fever and malaria and the rats that carried bubonic plague. बहुत बड़े लेवल पर मच्छरों को मारने की जो है वो पेस्टिसाइड, पेस्टिसाइड, पेस्टिसाइड छिड़के गए, चूहों को मारा गया, क्योंकि ब्यूबोनिक प्लेग, प्लेग एक ऐसी बीमारी है ना जिसने मिडिवल एजेस में यूरोप की एक चौथाई पॉपुलेशन को मार दिया था। कभी ब्यूबोनिक प्लेग के ऊपर या जितने भी आज तक जितने भी रहे हैं, क्या कहते हैं इन्हें, पैंडेमिक्स, एपिडेमिक्स वगैरह, इन पर बड़े पैंडेमिक्स और, और बड़े एपिडेमिक्स पर सेशंस लूंगा एक, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, the effort to control these diseases was eventually successful, but thousands of workers died during construction of the canal. The Panama Canal finally opened in 1914. Ships from both hemispheres soon began to use it. Latin America had become a crossroad of the world trade and the United States controlled the toll gate. देखिए, यूरोपियन शक्तियों को, अमेरिकन शक्तियों को अब अफ्रीका को घूमकर साउथ ईस्ट एशिया जाने की जरूरत नहीं थी। अटलांटिक और इंडियन ओशियन, अटलांटिक का ठंडा पानी और इंडियन ओशियन के तूफानों से उलझने की जरूरत नहीं थी। अब वो पनामा कनाल का यूज करके पैसिफिक के रिलेटिवली शांत पानी या मौसम के हिसाब से रिलेटिवली शांत समय में वो पैसिफिक को क्रॉस करके South East Asia, China, Russia, Japan से ट्रेड कर सकते थे। US as well as Atlantic, Atlantic trade को बेसिकली पैसिफिक ट्रेड से जोड़ा है, उसके अलावा और कोई भी ट्रेड करे, लेकिन मेन मुद्दा क्या है कि अटलांटिक ओशियन के ट्रेड को पैसिफिक ओशियन के ट्रेड से जोड़ दिया, ठीक है। और टोल लेने कौन बैठा हुआ है? टोल लेने बैठा हुआ है यूएस। और आज तक 1914 से 2020-21 तक आज तक टोल कौन खा रहा है वहां पर बैठ के? एक, एक या अलग फॉर्म में यूएस कंपनियां वहां पर बैठ के आराम से टोल खा रही है। यूएस गवर्नमेंट नहीं खा रही, यूएस गवर्नमेंट भी ले रही है वो टोल, लेकिन यूएस कंपनी है, ठीक है, यूएस कॉर्पोरेट्स। यही कॉर्पोरेट का खेल है वहां पे कि जो कॉर्पोरेट ज़्यादा शक्तिशाली होगी उसको, जैसे भारत में जो ब्यूरोक्रेसी है उसमें क्या होता है कि जो मंत्री या जो ब्यूरोक्रेट ज़्यादा पावरफुल है, ज़्यादा पॉलिटिकल सपोर्ट है उसको, उसको अच्छी प्लेसमेंट मिल जाती है। वही वैसा ही कुछ सिस्टम वहाँ पर है। ऐसा, ऐसे बिजनेस ओनर्स जो ज़्यादा पावरफुल है उनको इस तरह की लोकेशंस मिल जाती हैं बिजनेस करने की, ठीक, ठीक है। तो इन पॉइंट्स पर आगे हम डिस्कस करेंगे धीरे धीरे, तो लेकिन आपको बेसिक आइडिया लग गया। आगे बढ़ते हैं। अब आता है रूजवेल्ट की कॉरलरी क्या है। सो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से पहले पहले तक कंक्लूड कर रहे हैं हम। 1914 के बाद फर्स्ट वर्ल्ड वॉर छिड़ा है। क्या ये कोइंसिडेंटल है कि पनामा कनाल खुली और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर छिड़ गया? ठीक है, Now the building of the Panama Canal was only one way that the United States expanded its influence in Latin America in the early twentieth century. यानी कि पनामा कनाल बनाना तो केवल एक, केवल एक कारण है, उसके अलावा और भी बहुत हैं। Its presence in Cuba and large investments in many Central and South American countries strengthen its foothold. To protect these economic interest President Roosevelt in 1904 issued a corollary और extension to the Monroe Doctrine. Panama Canal और उसके अलावा अमेरिकन ऐसे, अमेरिकन ऐसे, अ, क्या बोलते हैं मर्चेंट्स जिन्होंने डेप्ट ट्रैप में यानी कि उधार में फंसाया है, और किसको, लैटिन अमेरिका के मर्चेंट्स को, और उनसे उनके बिजनेस छीने हैं। तो वो सारा जो इकोनॉमिक इंटरेस्ट है यूएस का लैटिन अमेरिका में, उसको प्रोटेक्ट करना अब यूएस की जिम्मेदारी बनती है, राइट। तो प्रेसिडेंट रूजवेल्ट ने एक कॉरोलरी दी that was extension to the Monroe Doctrine. Monroe Doctrine में क्या कहा गया था कि अगर यूएस को कभी ऐसा लगा कि हमारे इकोनॉमिक इंटरेस्ट की हानि हो रही है तो हम फोर्स का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन यूएस कभी खुद, ना ही यूएस और ना ही कोई यूरोपियन शक्ति किसी भी अमेरिकन रीजन को कॉलोनाइज नहीं करेगी। ये बात जो है वो मनरो डॉक्ट्रिन में लिखी गई। लेकिन अगर यूएस को हानि होती है तो वो मिलिट्री शक्ति का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर रूजवेल्ट की कॉरोलरी में भी यही बात बोली गई कि यूएस जो है वो अब एक पुलिस के रूप में काम करेगा, ठीक है। सो यानी कि एक गुंडा, गुंडई, यानी कि गुंडई को उन्होंने बेसिकली लीगलाइज कर दिया यहाँ पे। देखिए कैसे। नाउ अब इस कॉरोलरी में देखिए लिखा क्या है, Roosevelt corollary gave the United States the right to be an international police power in the western hemisphere. International police power देख रहे हैं आप, यानी कि ये डिसाइड करेंगे कि क्या गलत है और क्या सही है, और उस पर ग्लोबल क्या एक्शन लिया जाएगा ये डिसाइड करेंगे। यानी मान लीजिए कि अगर सेंट्रल एशियन या कैरेबियन आइलैंड में कोई दो कंट्रीज के बीच में आपस में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है तो यूएस डिसाइड करेगा कि कैसे रिजॉल्व करना है, ठीक है। सो नॉट जस्ट डिसाइड करेगा लेकिन प्रोटेक्ट करने का काम भी वही कर रहा है। The United States used the Roosevelt corollary many times in the following years to justify American intervention in Latin America. The troops occupied some countries for decades. Many Latin American protest this, protested this intervention by the United States, but they were powerless. Pablo Escobar और काली कार्टेल को खत्म किया है जो, ठीक है, डीईए ने या यूएस, अ, मतलब आप मान सकते हैं कि यूएस ने बेसिकली, तो ये बेसिकली क्या है, रूजवेल्ट कॉरोलरी का ही एक एक्सटेंडेड रूप है। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और उसके बाद की घटनाएँ मैं आगे आपसे डिस्कस करूँगा, उसमें मैं आपको समझाऊँगा कि किस तरह लैटिन अमेरिका की सोशियो पॉलिटिकल स्फीयर में रूजवेल्ट कॉरोलरी का इस्तेमाल करते हुए कई बार लैटिन अमेरिका पे युद्ध जो है वो या मिलिट्री जो है वो एक्सपीडिशंस करे हैं यूएस ने फ्रीडम के नाम पर, और इकोनॉमिक इंटरेस्ट कैसे उन्होंने गेन करे।
सो, आज के सेशन को मैं यहाँ कंक्लूड करता हूँ। आई होप आपको समझ आया होगा। आज हमने समझा economic imperialism of the Latin America by United States. ठीक है, अगर कोई भी डाउट है आपको आज के सेशन में तो मुझे कमेंट डालिएगा, या जो लाइव चलता है ना, जब ये प्रीमियर होता है सेशन, तब जो लाइव चैट चलती है तो उसमें डाउट्स डालते रहिए, मैं उन डाउट्स को देखता रहता हूँ और, अ, सेशन में वीडियो के दौरान जो है मैं उन डाउट्स को क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगा। ठीक है, अच्छा, आज के सेशन को मैं कंक्लूड कर रहा हूँ। पिछले सेशन जरूर देखिएगा, आप जानते हैं आपको study iq के चैनल पर जाना है, मेरे नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, या यूट्यूब के सर्च बार पर सिंपली मेरा नाम लिखेंगे तो मेरे नाम से आपको सेशंस मिलने शुरू हो जाएंगे। ठीक है, उसके अलावा आप studyIQ के एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सक-, कर सकते हैं अगर आप सीएससी के लिए थॉरो कोर्स जो है वो फॉलो करना चाहते हैं, जिसपे हज़ार से प्लस वीडियोस अवेलेबल हैं, डेली का करंट अफेयर, डेली का उस पर जो है वो डाउट सॉल्विंग, सारा का सारा जो है वो आपके फेवरेट टीचर्स द्वारा बनाए हुए कंटेंट वहां पर अवेलेबल है। Make sure you check that out. ठीक है, एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। सो, आज के सेशन को मैं यहाँ कंक्लूड करता हूँ। अगर आपका कोई डाउट है तो डेफिनेटली आप कमेंट डालेंगे, इस वीडियो को शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, वो आपकी जिम्मेदारी, ठीक है, वो आपकी समझ है, राइट। आज के सेशन को मैं कंक्लूड कर रहा हूँ। मेरा नाम है विशाल चौहान, मैं मिलूंगा आपसे अगले सेशन में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Take care.